तो चलिए दोस्तों, आज जो है हम क्या टॉपिक देखने वाले हैं। आज आईटीसी का सेक्शन 18, क्योंकि सेक्शन 16 हो गया, सेक्शन 17 हो गया जिसमें हमने ब्लॉक क्रेडिट और रिस्ट्रिक्टेड क्रेडिट सब कुछ हमने देखा यहाँ पे। और अब देखेंगे आज सेक्शन 18 आ, जो स्विचिंग से रिलेटेड है, और फिर एक नया टॉपिक स्टार्ट करेंगे और वो रहेगा पेमेंट ऑफ टैक्स। जो भी स्टूडेंट फर्स्ट टाइम ये सेशन देख रहे होगे तो मैं पहले कह देता हूँ कि आ, आपको नोट्स कैसे मिलेगा, जिसकी सारी जानकारी मैंने लेक्चर 00 या लेक्चर 01 में दिया है। इसके पहले के सारे टॉपिक्स आपको मिल जाएंगे चैप्टर वाइज रिवीजन सीरीज में। डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट जरूर देखिएगा, प्लेलिस्ट में सारा कुछ आपको मिल जाएगा। एज वेल एज यहाँ Telegram लिंक भी आप ज्वाइन कीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में Telegram लिंक दिया हुआ है, वो Telegram लिंक जो है आप ज्वाइन कीजिएगा। ठीक है दोस्तों, तो चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन। और मैं डेली जीएसटी बाइट्स कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स अपने Instagram पे पोस्ट कर रहा हूँ, और कभी-कभी यस आपसे बातचीत करने की आपकी पढ़ाई कैसे होनी चाहिए, क्या होनी चाहिए, लास्ट मंथ में इंस्टा पे आऊँगा। लेकिन Social Media जितना कम से कम हो उतना कम से कम यूज़ करो। मैं आ, क्या आऊँगा तो सैटरडे या संडे, ये दोनों में से कोई एक दिन आऊँगा जो जिसके बारे में आपको बता दूंगा। तो आपको आ, मेरा इंस्टा ज्वाइन करना है, और मेरा इंस्टा जो, जो है वो है C A underscore Vishal underscore Bhattad, ठीक है। और मैं आपको एक बात कह दूं कि डिस्क्रिप्शन में सारी लिंक्स दी है, ये डिस्क्रिप्शन जरूर देखिएगा। Thank you, thank you to all of you. चलिए अब हमारा रिवीजन स्टार्ट करें। Are you ready? बोलिए, हाउस द जोश? Hi sir. चलो अब देखते हैं सेक्शन 18, अवेलमेंट और रिवर्सल ऑफ आईटीसी। अवेलमेंट और रिवर्सल ऑफ आईटीसी। यहां पे यस दोस्तों, आ, सबसे पहले हम देखेंगे सेक्शन 18(1 और 18(2 जो बात करता है अवेलमेंट ऑफ आईटीसी की, और उसके बाद में यहाँ पे 18(3 जो एक ट्रांजिशन फेज के लिए है, और फिर हम देखेंगे 18(4। आ, बहुत सी बार प्रैक्टिस करते वक्त हमारे सामने चार सिचुएशंस आती है। पहली सिचुएशन, पहली सिचुएशन ये आती है, ध्यान से सुनना, एक एक पॉइंट बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करूंगा और ये वीडियो आप एंड तक जरूर देखिएगा। तो सेक्शन 18 में सबसे पहले आ, ये सिचुएशन आती है कि कोई जीएसटी में रजिस्ट्रेशन वॉलंटरी लेना चाहता है, ओके, या लायबल फॉर रजिस्ट्रेशन है। तो पहले दो सिचुएशन मैं क्रिएट कर रहा हूं कि you are liable for registration under section 22, मतलब आपका थ्रेशोल्ड क्रॉस हो गया 10 लाख, 20 लाख, 40 लाख, और अब आप रजिस्ट्रेशन करवा रहे हो। या सेकंड जो है यहां पे आप कंपलसरी रजिस्ट्रेशन में आ गए हो। अब लॉ क्या कहता है, सेक्शन 18(1A कहता है कि अगर आप जो है यहाँ पे लायबल फॉर रजिस्ट्रेशन में हो और आप 30 डेज में रजिस्ट्रेशन करवा लेते हो, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, 30 डेज में रजिस्ट्रेशन करवा लेते हो तो वो सिचुएशन में हम आईटीसी के कुछ बेनिफिट्स आपको देंगे। अब या फिर आप वॉलंटरी रजिस्ट्रेशन करवाते हो तो वॉलंटरी रजिस्ट्रेशन में जब आपकी आरसी आएगी उस दिन कुछ होगा। अब देखो उन्होंने क्या कहा, गवर्नमेंट ने कहा कि देखो जब तक आप थ्रेशोल्ड में थे या नॉन रजिस्टर्ड थे आपको आईटीसी नहीं दिया। क्यों? क्योंकि, अ, सेक्शन 16(1 के हिसाब से रजिस्टर्ड पर्सन ही आईटीसी ले सकता है। इसलिए जब तक आपका टर्नओवर 10 लाख, 20 लाख या 40 लाख होगा, थ्रेशोल्ड में होगा, या आप अनरजिस्टर्ड थे, अ, उस पीरियड में आपने ना इनपुट, कैपिटल गुड्स और इनपुट सर्विस जो भी परचेस किया होगा उसका आपने आईटीसी नहीं लिया, ठीक है, ओके, कोई प्रॉब्लम नहीं, और वो मिलेगा भी नहीं। ओके, अब इसके बाद गवर्नमेंट क्या कहती है, अगर आप लायबल टू रजिस्ट्रेशन होते हो, ध्यान सुनिएगा, आप लायबल टू रजिस्ट्रेशन होते हो या आपने वॉलंटरी रजिस्ट्रेशन लिया, तो जिस दिन आप लायबल टू रजिस्ट्रेशन हुए, ये, ये वर्ड बड़ा इंपॉर्टेंट है, जिस दिन आप लायबल टू रजिस्ट्रेशन हुए और आपने 30 डेज में अप्लाई कर दिया, ये बेनिफिट तभी आप जब आप 30 डेज में अप्लाई कर दोगे रजिस्ट्रेशन के लिए, तो गवर्नमेंट जो है आपको क्या बेनिफिट देने के लिए रेडी है। गवर्नमेंट कहती है कि जिस दिन आप स्विच हो रहे हो फ्रॉम अनरजिस्टर्ड टू रजिस्टर्ड, उसके पहले दिन, आई रिपीट, उसके पहले दिन whatever the input in stock, उस दिन स्टॉक इनपुट का स्टॉक लो, inputs in semi finished goods यानी आपका डब्ल्यूआईपी और input contain in finished goods which are in stock, ऐसे फिनिश गुड्स जो स्टॉक में उसके इनपुट्स आपको इनपुट्स का क्रेडिट अलाउ कर दिया जाएगा, यानी you are entitled to take the ITC of the stock, stock का आईटीसी आप ले सकते हो। हाँ, तो इसके पहले जो कंज्यूम किए थे उसके आईटीसी नहीं, जो स्टॉक बचे रहे उसका आईटीसी, क्योंकि अब ये स्टॉक से जो गुड्स बनेगा, ओके, वो यहां पे आई रिपीट, ओके, तो यहां पे आ, जो स्टॉक आपका गुड्स बचेगा वो स्टॉक का क्रेडिट दिया है, क्योंकि उससे अब टैक्सेबल गुड्स बनने वाले। पर ख्याल रहे ये दो सिचुएशन में, जो रजिस्ट्रेशन वाली सिचुएशन है लायबल टू या वॉलंटरी सिचुएशन, वॉलंटरी रजिस्ट्रेशन, इसमें सिर्फ इनपुट का ही स्टॉक का क्रेडिट है, कैपिटल गुड्स के स्टॉक का क्रेडिट नहीं खरीद मिलेगा। मतलब ये हुआ कि अनरजिस्टर्ड पीरियड में कि अगर आपने कोई कैपिटल गुड्स खरीदा है तो आपको कभी आईटीसी नहीं मिलेंगे, not now not in future. इसलिए लोग क्या करते हैं, प्लानिंग करते हैं कि बहुत बड़ा हेवी मशीनरी है, तो वो क्या करते हैं, वो पहले ही यहाँ पे रजिस्ट्रेशन ले लेते हैं, वॉलंटरी रजिस्ट्रेशन ले, ले लेते हैं, सो दैट कैपिटल गुड्स का क्रेडिट ले सके। लेकिन स्विचिंग, जिस दिन स्विच हुआ उसके पहले दिन ओनली इनपुट का ही क्रेडिट आपको मिलेगा। ओके, तो अगर आप पर्सन लायबल फॉर रजिस्ट्रेशन हो, मतलब आप लायबल हुए फॉर रजिस्ट्रेशन, तो ओके, किस दिन के स्टॉक का दिया जाएगा? On the date immediately preceding the date when he become liable to registration. मतलब क्या, जिस दिन आप स्विच हो रहे हो उसके पहले दिन इनपुट का जो स्टॉक होगा उसका आईटीसी दिया जाएगा। और अगर आप वॉलंटरी रजिस्ट्रेशन में हो, आपने वॉलंटरी रजिस्ट्रेशन किया, तो जिस दिन आपकी आरसी आएगी, रजिस्ट्रेशन आएगा, ओके, आरसी आएगी, उसके पहले दिन जो है ओके जो स्टॉक रहेगा इनपुट्स का उसका आईटीसी दिया जाएगा।
Now next, okay, important comment, ये सारे बेनिफिट सभी है अगर आपने 30 डेज में अप्लाई किया फॉर रजिस्ट्रेशन, यानी आप लायबल टू रजिस्ट्रेशन है और आपने 30 डेज में अप्लाई किया होगा तो ये सारे बेनिफिट्स आपको मिलेंगे क्लॉज ए और बी में। ये तो रजिस्ट्रेशन वाली केस हुई। अब देखो कभी-कभी हमारे सामने ऐसा भी क्लाइंट आता है, और वो क्या, वो क्लाइंट पहले कंपोजिशन लेवी में था, हो सकता है कि उसने वॉलेंटरीली कंपोजिशन लेवी छोड़ दी, या फिर ओके उसका एग्रीगेट टर्नओवर 50 लाख, 1.5 करोड़ या 75 लाख क्रॉस हो गया, ठीक है, तो वो नॉर्मल स्कीम में आ गया, मतलब पहले कंपोजिशन में था फिर नॉर्मल में आ गया। या फिर ओके सिचुएशन डी, पहले एग्जम्पशन में था फिर नॉर्मल में आ गया। तो अब देखो यहां पे भी क्या हुआ होगा कि जब आप कंपोजिशन में थे तब आपने इनपुट्स कैपिटल गुड्स और इनपुट सर्विस का क्रेडिट नहीं लिया होगा। क्यों? क्योंकि यहां सेक्शन 10(4 क्लियरली ब्लॉक करता है कि आप आईटीसी नहीं ले सकते कंपोजिशन स्कीम में, तो वो पीरियड में आपने कोई आईटीसी नहीं लिए होगे, आपने के यहाँ पे आईटीसी नहीं लिए होगे। उसके बाद में नेक्स्ट बेटा यहाँ आप जब एग्जम्प्टेड पीरियड में होगे और फिर आपका सप्लाई टैक्सेबल हुआ तो एग्जम्प्टेड पीरियड में आपने आईटीसी नहीं लिए होगे। ओके, तो वो सिचुएशन में क्या होगा, वो सिचुएशन में जब आप स्विच हो गए, come on come on come on, मैं आपका ध्यान जाऊंगा। ओके, मतलब पहले आप जो थे, देखो पहले आप जो है कंपोजिशन में थे, एग्जम्पशन में थे, और फिर एक दिन ऐसा आया कि आपका कंपोजिशन स्कीम विड्रॉ हो गया और आप नॉर्मल में आ गए, या फिर आपका जो है एग्जम्पशन विड्रॉ हो गया और आप नॉर्मल में आ गए। तो जिस दिन स्विच हो गए उसके प्रीसीडिंग डेट को, यानी उसके पहले दिन इनपुट का कोई स्टॉक होगा, ध्यान से सुनिएगा, इनपुट का कोई स्टॉक होगा, ओके, मे बी स्टॉक में होगा, सेमी फिनिश गुड्स में होगा, या वो इनपुट जो फिनिश गुड्स है इन स्टॉक है उसके आईटीसी आपको दे दिए जाएंगे, पर स्टॉक के ही दिए जाएंगे। और बहुत इंपॉर्टेंट बात क्या है, ये सिचुएशन सी और डी में ओके कैपिटल गुड्स का भी, यानी अगर आपने कंपोजिशन स्कीम के पीरियड में कोई कैपिटल गुड्स खरीदा होगा या एग्जम्पशन पीरियड में कोई कैपिटल गुड्स खरीदा होगा जिसका आईटीसी आपने नहीं लिया होगा, तो ठीक है, जिस दिन स्विच हुआ उसके पहले दिन जो है ओके यहां पे कोई कैपिटल गुड्स का स्टॉक पड़ा होगा उसका भी आईटीसी मिल जाएगा। लेकिन ये कैपिटल गुड्स का स्टॉक का आईटीसी गवर्नमेंट क्या कहती है, ये कैपिटल गुड्स का स्टॉक का आईटीसी गवर्नमेंट कहती है पूरा नहीं देंगे, आई रिपीट पूरा नहीं देंगे। तो जो कैपिटल गुड्स का जीएसटी था माइनस फाइव परसेंट पर क्वार्टर और पार्ट देर ऑफ, ध्यान से देखिएगा, फाइव परसेंट पर क्वार्टर या पार्ट देर ऑफ, ओके, उसका ही हम आपको आईटीसी देंगे। ओके, ध्यान से सुनिएगा। ओके, मतलब क्या, मतलब यहां पे एक एग्जांपल लेके बताओ। ओके, फाइव परसेंट यानी आईटीसी माइनस फाइव परसेंट पर क्वार्टर या पार्ट देर ऑफ, मतलब आपने कैपिटल गुड्स खरीदा और आपने कैपिटल गुड्स खरीदा एग्जाम्पल लो टेंथ जनवरी ओके 2022 को आपने कैपिटल गुड्स खरीदा, चलो उसके बाद में आपने ये कैपिटल गुड्स खरीदा तो इसके ऊपर जीएसटी जो था वो जीएसटी 5 लाख रुपए था। ओके, आपने आईटीसी नहीं लिया। क्यों नहीं लिया भाई? क्यों? क्योंकि ये कैपिटल गुड्स यहाँ पे कंपोजिशन स्कीम के लिए या एग्जाम के लिए था, इसलिए आपने उसका आईटीसी नहीं लिया। लेकिन अब वही कैपिटल गुड्स ओके डेट है यहाँ पे ट्वेंटिएथ अगस्त ओके 2022 को, वही कैपिटल गुड्स जो है अब यूज हो रहा है, लेकिन आपकी कंपोजिशन स्कीम ओके विड्रॉ हो गई और आप नॉर्मल में आ गए, या आपका एग्जम्पशन, एग्जम्पशन था वो विड्रॉ हो गया और आप नॉर्मल टैक्स में आ गए। तो अब 20 तारीख को स्विच हुए, तो उसके पहले नाइनटीन्थ ओके अगस्त 22 को आपका जो कैपिटल गुड्स है, इनपुट का तो स्टॉक, स्टॉक का मिलेगा, जो कैपिटल गुड्स स्टॉक में हो गए उस कैपिटल गुड्स का भी आईटीसी मिलेगा। कितना? कि वो कहते हैं कि जो 5 लाख रुपए मिलने वाला था पूरा नहीं देंगे भाई, कुछ पीरियड के लिए तो आपने कंपोजिशन में यूज किया ना, एग्जम्पशन, एग्जम्पशन में यूज किया ना, तो 5 लाख माइनस 5% पर क्वार्टर से रिड्यूस करेंगे। और 5% पर क्वार्टर, क्वार्टर कैलेंडर क्वार्टर लेने हैं। कैलेंडर क्वार्टर लेने मतलब क्या, पहला कैलेंडर क्वार्टर कौन से मंथ में खरीदा था? जनवरी में, इसलिए ओके तो कैलेंडर क्वार्टर भी जनवरी से चालू होता है। ओके, यानी कैलेंडर क्वार्टर कौन से? अप्रैल में, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च। हाँ, तो ये कौन से क्वार्टर में खरीदा हुआ है? कैलेंडर क्वार्टर में जनवरी, फरवरी, मार्च। तो जनवरी, फरवरी, मार्च एक क्वार्टर, ओके, अप्रैल में जून दूसरा क्वार्टर, ओके, जुलाई, अगस्त, सितंबर, ओके तीसरा क्वार्टर, तो 1 1 1 ऐसे 3 क्वार्टर हो गए। ओके, तो आपको 5% पर क्वार्टर, तो आपको 3 क्वार्टर के ओके इंटू 3 क्वार्टर्स, यानी आपको 15% कम करने पड़ेंगे। अब 15% कम कर रहे मतलब ओके 4,25,000, आई रिपीट 4,25,000 जो है यहाँ पे ओके वो आपका 15% यानी 4,25,000 होगा। ये जो है ये आईटीसी अलाउ हो जाएगा, यानी 5% को कम करके जो बचा उतना आईटीसी आपको अलाउ कर दिया जाएगा। तो ये था बेटा, आपको कैलेंडर क्वार्टर लेना है और 5% पर क्वार्टर से आपका इनपुट टैक्स रिड्यूस करके मिल जाएगा। कंपोजिशन स्कीम हो, अगर कंपोजिशन स्कीम होगी तो कौन सी डेट का स्टॉक देखना है आपको, तो day before okay immediately preceding the date when he liable under normal scheme और immediately preceding the date when become taxable. ठीक है, तो इन शॉर्ट आपको लास्ट डे का ओके डेट देखना है, जिस उस दिन क्या स्टॉक था उसका आईटीसी आपको दे दिए जाएंगे। ओके, डिक्लेरेशन आपको फाइल करना पड़ेगा विद इन 30 डेज, और अगर 2 लाख के ऊपर यह अमाउंट होगी आपके सी और डी क्लॉज में, ध्यान सुनिएगा, सी और डी क्लॉज में अगर आपकी अमाउंट 2 लाख के ऊपर होगी तो CA/CMA का आपका सर्टिफिकेट लगेगा। चलिए ये तो हमने देखा, पर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, और वो इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है, ओके, सेक्शन 18(2 कहता है person is entitled to take ITC if supply of inputs or capital goods is, person is not entitled to take ITC of inputs or capital goods if supply of that inputs or capital goods after expiry of the date issue of tax invoice. मतलब क्या? मतलब ये ख्याल रखना कि जिस दिन स्विच हुआ, जिस दिन आप रजिस्टर्ड से अनरजिस्टर्ड से रजिस्टर्ड में आए, वॉलंटरी रजिस्टर की आरसीआई या फिर कंपोजिशन से नॉर्मल में आए या फिर आपका एग्जम्पशन नॉर्मल में आए, तो इस दिन ओके जो भी इनपुट का स्टॉक होगा, ओके ख्याल रहे जो भी इनपुट का स्टॉक होगा या सेकंड केस में इनपुट प्लस कैपिटल गुड्स का स्टॉक होगा, उसके आईटीसी मिलेंगे। लेकिन इसके इनवॉइस की डेट, ध्यान सुनना, इसके इनवॉइस की डेट लास्ट वन ईयर में होनी चाहिए। ओके, लेट्स टेक एग्जांपल, आपका स्विचिंग हुआ 20 अगस्त 2022 को, तो आपकी स्विचिंग डेट जो होनी चाहिए पिछले साल, यानी ओके यहाँ पे 21 अगस्त 2000, यहाँ 21 अगस्त 2021 को ओके तक के इनवॉइस चलेंगे, उसके पहले के ओल्ड इनवॉइस हो गए तो उसका आईटीसी नहीं मिलेगा। यानी यहाँ पे कहा गया कि आपका ओल्ड स्टॉक होगा तो आईटीसी नहीं दिया जाएगा। ओके, नाउ आपका एक सवाल हो सकता है, क्या सर इनपुट सर्विस का नहीं मिलता है क्या? नहीं, सेक्शन 18 जो अप्लाई होगा, ओके, वो जो स्टॉक की क्रेडिट देता है आपको स्विचिंग के वक्त, वो सिर्फ इनपुट्स का देता है, ओके, और, और कैपिटल गुड्स का देता है। उसमें भी रजिस्ट्रेशन वाली केस होगी तो ओनली इनपुट का मिलेगा, कैपिटल गुड्स का नहीं मिलेगा। और कंपोजिशन और एग्जम्पशन से नॉर्मल स्कीम होगी तो आपको जो है inputs as well as capital goods का भी आईटीसी दिया जाएगा। चलिए, ये था सेक्शन 18(1 और 18(2। समझा क्या? बोलिए यस सर। समझा होगा तो अपना काम कीजिएगा, आपको पता है आपको क्या करना है। ओके, यस समझा होगा तो जोर से बोलिएगा यस। जिसने लाइक कर दिया ओके, नहीं किया हो तो थम दीजिएगा। ओके, समझा होगा तो लाइक करके बताओ, लाइक ऑलरेडी कर दिया होगा तो थम देके बताओ। वन ईयर जो है हम ये डेट के बैक जाएंगे, यानी जिस दिन स्विचिंग हुआ, ध्यान सुनिएगा, जिस दिन स्विच हुआ उसका बैक, यानी उसका बैक वन ईयर में आपका यहाँ पे परचेस होना चाहिए। उसके पहले का परचेस होगा तो आईटीसी नहीं मिलेगा। वेरी गुड, चलो उसके बाद में सेक्शन 18(3, 18(3 क्या कहता है कि अगर आप ओके यहाँ पे आपका बिजनेस सेल कर देते हो, अमलगमेट करते हो, लीज पे देते हो, ट्रांसफर ऑफ बिजनेस या डीमर्ज करते हो, ध्यान सुनिएगा, डीमर्जर करते हो, पहले आते सेल वगैरह कर देते हो, मतलब आपने किसी को बिजनेस ट्रांसफर कर दिया या अमलगमेट कर दिया, बिजनेस लीज पे दे दिया, ओके, तो वो सिचुएशन में ओके, जो नया बंदा है, okay, registered person shall transfer his un-, unutilized ITC in electronic credit ledger to transferee. मतलब जो नया बंदा है ट्रांसफरी, ओके, ट्रांसफरी को आपके लेजर में, अब बहुत सी बार ये क्लाइंट के सवाल होते हैं कि सर मैंने बिजनेस बेच दिया तो मेरा आईटीसी क्या सामने वाला कंटिन्यू कर सकता है? बिल्कुल कर सकता है, उसकी कुछ प्रोसीजर है, वो प्रोसीजर फॉलो करेगा तो ओके सामने वाला उसको ओके कंटिन्यू कर लेगा। उसके बाद में इन केस ऑफ डीमर्जर, ध्यान सुनिएगा, डीमर्जर मतलब क्या होता है? डीमर्जर मतलब आपकी बहुत सारी ब्रांचेस है, बहुत सारे यूनिट्स है, उसमें का एक यूनिट आप बेच रहे हो, पूरा बिजनेस नहीं बेच रहे हो, एक यूनिट बेच रहे हो। तो आप अगर अपना एक यूनिट बेच रहे हो तो क्या जो भी वो आपका नया यूनिट खरीद रहा है, डीमर्ज यूनिट, क्या उसको वो आपका आईटीसी ले पाएगा क्या? यस, लेकिन in proportion to value of asset, in proportion to value of asset. और value of asset means value of entire asset of the business whether they are not input tax credit has been availed there on. मतलब क्या, आपकी टोटल असेट, आपने आईटीसी लिया हो या ना लिया हो, उसमें बिल्डिंग, कार वगैरह जो भी सब कुछ लिया जाएगा, आपकी जो टोटल असेट है वो असेट में से आपने कितनी असेट वो यूनिट के साथ सामने वाले बंदे को दे दी है, डीमर्ज कर दी है, उसके बेस पे उसके अपोर्शन में आप अपना क्रेडिट शिफ्ट कर सकते हो। इससे रिलेटेड मैंने आपके रेगुलर बुक में यहाँ पे एक क्लैरिफिकेशन भी दिया था, वो क्लैरिफिकेशन जरूर पढ़ना और यहाँ लिख देना कि also refer clarification in regular notes. Okay, और आपको अगर उस क्लैरिफिकेशन के कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स लिखना है तो यहाँ स्टिकी नोट्स अटैच कर देना। ओके, तो जो असेट आपने ट्रांसफर की वो प्रोपोर्शनेट में आपको आईटीसी ट्रांसफर करते आएगा। हाँ, लेकिन इसकी बेसिक मिनिमम कंडीशंस क्या है? Okay, there is a specific provision for transfer of liability. मतलब क्या, जो नए बंदे को आपने सेल किया, ट्रांसफर किया या फिर अमलगमेट किया या फिर आपने डीमर्ज किया, उसने सारी लायबिलिटीज ओके एक्सेप्ट करनी चाहिए। ये बहुत इंपॉर्टेंट कंडीशन है, सारी लायबिलिटीज एक्सेप्ट करनी चाहिए। साथ साथ में डिक्लेरेशन आईटीसी 02 में होना चाहिए, सर्टिफिकेशन होना चाहिए CA CMA का कि भाई क्रेडिट प्रॉपर उसको दिए गए। Okay, acceptance of transfer credit by transferee on common portal. Okay, और लास्ट इनपुट्स और capital goods so transfer are duly accounted by transferee in his books of account. मतलब जो ट्रांसफर यानी लेने वाला, ओके, तो जो भी हमने इनपुट्स और कैपिटल गुड्स उसको ट्रांसफर किए, उसने प्रॉपर अपने बुक्स ऑफ अकाउंट में ओके वो सारा अकाउंटिंग किया हुआ है। अगर ये चारों कंडीशन फुलफिल करते हो तो आप क्रेडिट शिफ्ट कर सकते हो, ये सेक्शन 18(3 कहता है। चलो उसके बाद में रिवर्सल ऑफ क्रेडिट, दोनों में डिफरेंस आपको बता देता हूं। अवेलमेंट ऑफ क्रेडिट मतलब हमने स्टॉक के क्रेडिट लिए, जो स्टॉक पड़े थे उसके क्रेडिट लिए, और रिवर्सल ऑफ क्रेडिट यानी क्या कि जो स्टॉक के क्रेडिट है वो रिवर्स करना पड़ता है। अब रिवर्स कब करना पड़ा है, बिल्कुल उल्टी सिचुएशन ले लो। उल्टी सिचुएशन ले लो मतलब क्या, हम पहले अनरजिस्टर्ड थे, ध्यान सुनिएगा, हम पहले अनरजिस्टर्ड थे फिर रजिस्टर्ड हुए। ऐसा भी हो सकता है कि पहले रजिस्टर्ड हुए, रजिस्टर्ड थे, फिर हमने रजिस्ट्रेशन कैंसिल कर दिया क्योंकि आपका टर्नओवर 20 लाख से नीचे चले गया, अब छोटा बिजनेस हो गया तो आपने रजिस्ट्रेशन कैंसिल कर दिया होगा, बिजनेस कंटिन्यू कर रहे हो पर कैंसिल कर दिया होगा। या फिर ये उल्टी केस ले लो, पहले आप नॉर्मल स्कीम में थे फिर कंपोजिशन में आ गए, क्योंकि कंपोजिशन स्कीम तो आप हर साल चेक करते हो। If aggregate turnover of preceding financial year does not exceeds year 1.5 या 75 या 50 लाख, तो आपको कंपोजिशन स्कीम मिल जाती है। या उल्टा ले लो, पहले आप टैक्सेबल थे फिर एग्जम्पशन में आ गए। ओके, तो एकदम इसका रिवर्सल, यानी आप देखोगे तो एकदम मैच हो जाएगा बिल्कुल। चार्ट का यही कमाल है। ओके, क्या है रेगुलर बुक का है ना, ऐसे पेज टर्न करने पड़ते हैं, वो आपको जान पे आता है और कंपैरिजन मुश्किल हो जाता है, लेकिन चार्ट में आप इमीडिएट कंपेयर कर सकते हो। ओके, अगर आपको चार्ट अच्छा लगा होगा, दिल से अच्छा लगा होगा, तो आपको क्या करना है, तो यस आप थम दीजिएगा। ओके, यहाँ पे आपको अपना काम करते जाना है, ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट जो बताओ बेटा, हम्म, एक मिनट, चलिए ये तो हमने देख लिया। उसके बाद में अब रिवर्सल में आ जाइए। Reversal of credit in special cases, register person switching from normal scheme of payment to composition, यानी वो नॉर्मल से कंपोजिशन में आ रहा है, या उसका टैक्सेबल सप्लाई एग्जम्प्ट हो रहा है, या वो अपना रजिस्ट्रेशन कैंसिल कर रहा है, तीनों के लिए कॉमन प्रोविजन है। जैसे यहां मैंने थोड़ा अलग अलग बताया, पहले दो के लिए अलग है क्योंकि यहां सिर्फ कैपिटल गुड्स का ही, इनपुट्स का ही क्रेडिट मिलता है, कैपिटल गुड्स का नहीं, और यहां अलग अलग है। यहां सबके लिए एक ही ट्रीटमेंट है, और वो क्या ट्रीटमेंट है देखिए, amount to be reverse equivalent to ITC on, आपको रिवर्स करना पड़ेगा ITC on input in stock, input in semi finish goods और input in finish goods held in stock. मतलब क्या, मतलब ये है बेटा यहाँ पे कि जिस दिन आप जो है ओके नॉर्मल से कंपोजिशन में आए, उसके प्रीसीडिंग डेट, कम ऑन, ओके, उसके प्रीसीडिंग डेट को, आई रिपीट, जिस दिन आप नॉर्मल से कंपोजिशन में आए उसके प्रीसीडिंग डेट को आपको क्या करना है, उसके प्रीसीडिंग डेट को यहाँ पे जो भी इनपुट का स्टॉक होगा जिसका आईटीसी आप ऑलरेडी ले चुके थे, क्यों? क्योंकि पहले आप नॉर्मल स्कीम में थे, अब कंपोजिशन में आए, या पहले आप टैक्सेबल थे, अब एग्जम्पशन में आए, पहले आप रजिस्टर्ड थे, अब अनरजिस्टर्ड हो गए, तो उसके प्रीसीडिंग डेट को जितने भी इनपुट जिसके क्रेडिट आप ऑलरेडी ले चुके हो वो इनपुट स्टॉक में, डब्ल्यूआईपी में या फिनिश गुड्स में वो कैलकुलेट करना पड़ेगा। उसका आपने आईटीसी कितना लिया है वो भी कैलकुलेट करना पड़ेगा, और जितना उसका आईटीसी है ओके वो आपको रिवर्स करना है। और कैपिटल गुड्स होगा, हाँ तो कैपिटल गुड्स का भी आपको रिवर्स करना है ओके, और वो रिवर्स क्या करना है, reversal on pro rata basis pertaining to remaining useful life. यहां पे जो कैपिटल गुड्स का रिवर्स करना है आपको, ओके, कैपिटल गुड्स का रिवर्स करते वक्त आपको 5% नहीं, वो कहते हैं प्रो राटा बेसिस पे रिवर्स करना है। कम ऑन, वो क्या कहते हैं, प्रोराटा बेसिस पे रिवर्स करना है। ओके, जिसकी यूजफुल लाइफ 5 इयर्स आपको अज्यूम करना है। अब प्रोराटा बेसिस पे कैसे रिवर्स करना है, तो यहाँ अलग है। यहाँ पे क्रेडिट लेते वक्त 5% और क्रेडिट लेते वक्त सिंपल है, टोटल आईटीसी माइनस 5%। लेकिन आपको रिवर्स करते वक्त कैपिटल गुड्स के केस में आपको प्रोराटा बेसिस पे रिवर्स करना है। और आप आगे क्या कहते हैं देखो, after reversal balance in, uh, electronic credit ledger shall lapse, ये बहुत इंपॉर्टेंट है और इसके आप प्रैक्टिकल क्वेश्चंस भी करके देखना। ओके, हाँ, मैंने सेक्शन 18 के प्रैक्टिकल क्वेश्चंस आपके क्वेश्चन में दिए हैं, तो प्रैक्टिकल क्वेश्चन एटलीस्ट एक तो भी सॉल्व करके देखना। वो क्या कहते हैं कि जब आपने आईटीसी निकाल लिया, इनपुट्स और कैपिटल गुड्स का, कैपिटल गुड्स का प्रोराटा बेसिस पे निकाला, वो रिवर्स करने के बाद बैलेंस अगर बचेगा तो लैप्स होगा। और अगर ये रिवर्सल ज्यादा आता है, क्योंकि आपके पास बैलेंस कम है और रिवर्सल ज्यादा आ गया, तो डिफरेंस आपको पे करना पड़ेगा। ओके, एक बार फिर से, इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर में बैलेंस ज्यादा है, बैलेंस ज्यादा है और रिवर्सल कम है, तो इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर का जो एक्सेस बैलेंस है वो लैप्स हो जाएगा। लेकिन आपके लेजर में आईटीसी के बैलेंस कम है और ये रिवर्सल ज्यादा आ रहा है, तो वो केस में डिफरेंस आपको पे करना पड़ेगा। अब आपका सवाल क्या है कि सर ये प्रो राटा बेसिस कैसे निकाला जाएगा? तो ये प्रो राटा बेसिस का एक इलस्ट्रेशन मैंने यहां दिया है, पर मैं सिर्फ रिवाइज कर सकता हूं। इलस्ट्रेशन इमीडिएट अभी क्लास के बाद आपको यहां पे देख, अ, रिवाइज करना है। देखो वो क्या कहते हैं, capital goods have been in use for 4 years 6 months and 15 days. Okay, example लिया है कि एक कैपिटल गुड्स जो है 4 साल 6 महीना 15 डेज यूज किया है। मतलब क्या? मतलब यहाँ पे पहले आप टैक्सेबल थे, फिर कंपोजिशन लेवी में आ गए, या पहले टैक्सेबल थे फिर एग्जम्पशन में आ गए, पहले आप रजिस्टर्ड थे फिर अनरजिस्टर्ड में आ गए। ओके, तो आपने कोई कैपिटल गुड्स खरीदा था जिसका आईटीसी आपने लिया हुआ था, क्यों? क्योंकि आपका टैक्सेबल था, आईटीसी आपने लिया था। ये आपने जिस दिन स्विच हुए तब तक 4 साल 6 महीना और 15 दिन आपने यूज कर लिया, 4 साल 6 महीना 15 दिन यूज कर लिया। तो अब इसकी रिमेनिंग यूजफुल लाइफ की कितनी बची प्रो राटा बेसिस पे? तो वो एग्जाम्पल देखो क्या कहते हैं, the useful remaining life in a month 5 months. 5 months कैसे रहे? ओके, 5 मंथ्स मतलब ओके, अगर अब ध्यान सुनना, 4 साल 6 महीना 15 दिन होता है, यानी ये जो एक्स्ट्रा डेज हुए ये डेज आपने यूजफुल लाइफ में काउंट कर लेना, यूजफुल लाइफ में काउंट कर लेना, मतलब आप टोटल 4 साल 7 महीना हो गया, 4 साल 7 महीना, ये यहां बहुत इंपॉर्टेंट है। Okay, extra days round up forward में कर लेना, यानी 4 साल 7 महीना हो गया। हमको लाइफ कितनी अज्यूम करनी है? 5 इयर्स। 5 इयर्स यानी कितने हुए? 60 मंथ्स। 60 मंथ में से यहाँ पे यानी, अ, 5 इयर्स 4 इयर्स 7 मंथ्स हो गए। ओके, तो 4 इयर्स 7 मंथ्स हो गए, तो बचे कितने? 5 मंथ्स। तो आपकी रिमेनिंग यूजफुल लाइफ कितनी बची? 5 मंथ्स। तो अब वो 5 मंथ्स के हिसाब से, जैसे इसका आईटीसी समझ लो 5 लाख रुपए था, तो कैपिटल गुड्स का आपको कितना रिवर्स करना है? तो कैपिटल गुड्स का आपको रिवर्स करना है 5 लाख इंटू उसकी जो रिमेनिंग यूजफुल लाइफ है, कितना मंथ रिमेनिंग यूजफुल लाइफ थी? 5 डिवाइडेड बाय 60, तो जो भी अमाउंट आएगा वो अमाउंट आपको रिवर्स करना है। यहाँ 5% पर क्वार्टर नहीं लेना है, उसकी जो रिमेनिंग यूजफुल लाइफ होगी वो आपको लेना है और अकॉर्डिंगली कैलकुलेशन करना है। प्रोसीजर एंड कंडीशंस, ओके, यहाँ पे देखो, reversal of input shall be determined with corresponding to invoices. If invoice not available, then reversal is based on prevailing market price. अब देखो यहाँ पे कितनी चालाक है गवर्नमेंट। गवर्नमेंट क्रेडिट कहती है कि जब क्रेडिट लेना है तो लास्ट वन ईयर के ही इनवॉइस होने चाहिए, उसके पहले का स्टॉक होगा तो आईटीसी नहीं मिलेगा। लेकिन जब क्रेडिट रिवर्स करना है और बैलेंस लैप्स करवाना है, सुनो, जब क्रेडिट रिवर्स करना है और बैलेंस लैप्स करवाना है तो लास्ट वन ईयर नहीं, यानी यहां गवर्नमेंट कहती है रिवर्सल के लिए या लैप्स के लिए या पेमेंट के लिए आपने अगर चार साल पहले भी खरीदा होगा, पांच साल पहले भी खरीदा होगा, तो सभी स्टॉक का रिवर्सल होगा। हाँ, सभी स्टॉक का रिवर्सल होगा। गवर्नमेंट की चालाकी देखो कितना है, यानी जब रिवर्स करना है तो फिर एक साल नहीं, कोई भी स्टॉक हो। तो कभी-कभी ऐसा होता है कि आपका पांच साल पुराना है, दो हज़ार सत्रह का स्टॉक है यार मेरा, अब इतना पुराना स्टॉक है दो हज़ार सत्रह जब जीएसटी आया था, तो अब ये तो है तब का कोई इनवॉइस अवेलेबल नहीं है, तो गवर्नमेंट कहती है रिवर्स तो करना पड़ेगा भाई। अब तब का अगर कोई इनवॉइस अवेलेबल नहीं है तो आज की उसकी जो मार्केट वैल्यू होगी उसका जीएसटी, आई रिपीट, आज की उसकी जो मार्केट वैल्यू होगी उसका जीएसटी निकालो, ओके, और उतना रिवर्स करना पड़ेगा। ITC shall be calculated separately for CGST। ये रिवर्सल सीजीएसटी, एसजीएसटी, आईजीएसटी के लिए अलग-अलग निकालना पड़ेगा। Okay, reversal amount will be added in output tax liability, detail to be furnished in ITC zero three. जो भी आपका रिवर्सल अमाउंट आएगा, रिवर्सल अमाउंट अगर एक्सेस होगा तो वो सिचुएशन में आउटपुट टैक्स लायबिलिटी में ऐड कर दिया जाएगा। एटीन फोर समझ में आया? यस सर, जोर से बोलिए यस और नो। एटीन फोर समझ में आया कि नहीं आया? जोर से बोलिए। सभी केस में ये प्रोविजन आपको करनी है। Done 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 done, okay चलो एटीन सिक्स में आ जाओ। हम्म, ओके चलिए, हम्म, सॉरी बेटा, मैं एक जस्ट मिनट, हाँ।
जस्ट एक मिनट बेटा, बस हो गया। चलो आ जाइए 18.6 पे। अब 18.6 क्या कहता है, ध्यान से देखिएगा। 18.6 कहता है reversal of credit on supply of capital goods plant and machinery on which ITC has been taken. ITC has been taken. If capital goods plant and machinery okay on which ITC has been taken are supplied, removed as such by way of sale, transfer, barter etc., then register person shall pay higher of the following. अब देखो यहाँ पे एक बात आपको बता दूं, ओके 18.6 बड़े ओके क्लेवरली ड्राफ्ट किया है। कैसे ड्राफ्ट किया है समझ लो, आपने कोई कैपिटल गुड्स खरीदा, कैपिटल गुड्स की वैल्यू थी 50 लाख, ओके कैपिटल गुड्स की वैल्यू थी 50 लाख, उसके ऊपर जीएसटी था 6 लाख रुपए। आपने 6 लाख का ITC on which ITC has been taken, आपने 6 लाख का आईटीसी ले लिया, ओके ले लिया, हो सकता है यूज भी कर लिया, व्हाट एवर इट मे बी। अब ये कैपिटल गुड्स आप जो है सप्लाई कर रहे हो, सप्लाई कर रहे हो मतलब क्या कर रहे हो आप, ये सेल कर रहे हो, transfer, barter, exchange, lease, rental, disposal, whatever it may be. तो ये कैपिटल गुड्स सप्लाई कर रहे हो। अब सप्लाई हो सकता है कि जानबूझ के कोई प्लानिंग करके, मैंने रेगुलर क्लास में डिटेल में बताया था, आप 50 लाख का चीज 20 लाख में बेच रहे हो, 20 लाख में बेच रहे हो। अब देखो हमने क्या देखा था, हमने देखा था कि अगर कोई भी गुड्स, क्यों ना कैपिटल गुड्स हो, कोई भी गुड्स अगर आप यहाँ पे या कोई भी बिजनेस असेट फॉर कंसिडरेशन बेचते हो तो सप्लाई माना जाएगा सेवन वन ए का, और अगर without consideration on which ITC taken लेते हो तो वो भी सप्लाई माना जाएगा, और सप्लाई माना जाएगा तो जो आपकी वैल्यू उसके ऊपर जीएसटी आएगा। ओके, तो यहाँ पे जीएसटी एट द रेट 12% 20 लाख पे, तो 20 लाख पे 12% कितना हुआ, 2,40,000, तो 2,40,000 का जीएसटी है। आपने just okay in 20 days, okay in 20 days 50 लाख का मशीन 20 लाख में बेच दिया होगा, कोई भी रीजन होगा, ओके भाई टेक्नोलॉजी डाउन हो गई, मशीन खराब आ गई, व्हाट एवर इट में भी। अब गवर्नमेंट को क्या प्रॉब्लम है, गवर्नमेंट को ये प्रॉब्लम है कि तुमने क्रेडिट क्लेम किया 6 लाख, हम कुछ बोले क्या नहीं बोले, लेकिन आप अभी टैक्स कितना दे रहे हो, 2,40,000, और यार ये मशीन तो तुमने 10 दिन 20 दिन ही यूज की, हमारे साथ धोखा किया, यानी क्रेडिट पूरा ले लिया 6 लाख और हमको दिया सिर्फ 2,40,000। तो गवर्नमेंट कहती है ना बाबा ना। ओके, यहां पे गवर्नमेंट के क्या कहती है, गवर्नमेंट ये कहती है कि जो आपकी ओके कोई भी capital goods plant and machinery जो आपकी टीवी होगी उसका जीएसटी यानी 2,40,000, तो ये जो 2,40,000 ऑप्शन वन, ऑप्शन वन और, और ओके जितना आपने क्रेडिट लिया, कितना लिया बाबा आपने क्रेडिट, 6 लाख, तो 6 लाख माइनस ओके 6 लाख माइनस ओके यहाँ पे 5% पर क्वार्टर ओके जो आएगा 6 लाख माइनस 5%, समझ लो आपने एक ही क्वार्टर 20 दिन यानी एक ही क्वार्टर यूज किया ओके, तो एक क्वार्टर का 5% यानी 6 लाख का 5% कितना होता है, तो 6 लाख का 5% 30,000, तो 6 लाख माइनस 30,000 ओके माइनस 30,000 यानी कितने बचे 5,70,000। तो इन दोनों में से विचेवर इज हायर यानी यहाँ पे 5,70,000 आपको पे करने पड़ेंगे। यानी गवर्नमेंट ने ये नहीं कहा क्योंकि आप कुछ भी आप भाई नुकसान आपको होगा, गवर्नमेंट क्यों लेगी, तो गवर्नमेंट कहती है ट्रांजैक्शन वैल्यू का जीएसटी या ओके आपका जो आईटीसी था माइनस फाइव परसेंट पर क्वार्टर ओके फिर जितने भी क्वार्टर होगा 5% पर क्वार्टर ओके ओके 5% पर क्वार्टर आपने भेज दिया, यहाँ पे जो भी आएगा तो दोनों में से whichever is higher, come on, दोनों में से विचेवर इज हायर वो आपको यहाँ पे आ, यस पे करना पड़ेगा बस। तो ये देखो क्या कहते हैं, अगर कोई भी capital goods plant and machinery जिसका आईटीसी आप ले चुके हो और वो आप सप्लाई करते हो तो ऐसे केस में पेमेंट आपका पहला ITC minus five percent per quarter part thereof या GST on transaction value okay whichever is higher आपको लेना पड़ेगा। लेकिन इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है, ओके इन केस ऑफ यहाँ पे bricks, moulds, dies, okay mould चाहिए यहाँ पे, ओके डाई, जिग्स, फिक्सचर, यहाँ पे जिग्स और fixtures supplied as a scrap, supplied as a scrap then person may pay tax only on transaction value. Okay on option number 2 मतलब क्या, अगर वो ब्रिक्स होगी, मोल्ड होगे, डाई होगे, जिग्स फिक्सचर्स होगे तो उसको आप ये 5% वाला क्राइटेरिया मत लगाना। अगर वो एज अ स्क्रैप बेचा जाए, वेरी इंपॉर्टेंट, वो एज अ स्क्रैप बेचा जाए, मोल्ड, डाइज यानी साचा स्ट्रक्चर जो होते हैं वो एज अ स्क्रैप बेचा जाए तो उसकी जो ट्रांजेक्शन वैल्यू होगी वो ट्रांजेक्शन वैल्यू का ओके जो जीएसटी आएगा उतने दिया जाएगा। ओके चलिए, तो ये हमने देखा यहाँ पे रिगार्डिंग टू सेक्शन 18, आई रिपीट सेक्शन 18। तो इस तरह से हमने सारे प्रोविजन सेक्शन 18 के कंप्लीट हुए। अब आपको क्या करना है, आपको जो है बस यहाँ पे इससे रिलेटेड एक दो क्वेश्चंस ओके दो तीन क्वेश्चंस पढ़ लेने हैं, एक क्वेश्चन सॉल्व करके देखना है ओके, बहुत अच्छे से आपका यहाँ पे कवर हो जाएगा। डन, यस और नो? चलिए अब बेटा नेक्स्ट चैप्टर हम स्टार्ट करेंगे पेमेंट ऑफ टैक्स। हो सकता है आपको नोट्स आ गई होगी, नहीं आई होगी, व्हाट इट में भी ओके। यहाँ पे अगर आपके पास नोट्स नहीं भी होगी तो भी स्क्रीन से मैं हर पॉइंट समझा देता हूं, फिर आपने इमीडिएटली नोट से पढ़ लेना, और अगर आपके पास होगी तो मेरे साथ फटाफट कर लो। ओके, तो नेक्स्ट चैप्टर हम चालू करेंगे कौन सा, पेमेंट ऑफ टैक्स। तो चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं पेमेंट ऑफ टैक्स।
सबसे पहले खास बात बता दूं, ये पेमेंट ऑफ टैक्स एक पेज में पूरा चैप्टर ही कवर कर लिया है। यानी मैं आपको ये कहूंगा कि चैप्टर के अलावा बस क्वेश्चन है पढ़ लेना, दैट्स इनफ, दैट्स इनफ। इसके अलावा आपको कुछ भी पढ़ने की जरूरत नहीं है। ओके, तो चलिए स्टार्ट करें हम chapter payment of tax, yes और नो? चलो ठीक है। <clears throat> यहाँ पे और मैं आपको बता दूंगा कि आपको ये एरिया में सबसे ज्यादा प्रैक्टिस अभी कहाँ करना है। ओके, किसके क्वेश्चंस आपने फटाफट देख लेना है। ओके, तो स्टार्ट करते हैं पेमेंट ऑफ टैक्स। मेनली ये चैप्टर जो पेमेंट ऑफ टैक्स मैं तीन पार्ट में डिवाइड करता हूँ। आपको इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर, दूसरा ओके आपको इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर और इलेक्ट्रॉनिक लायबिलिटी रजिस्टर। ये तीन रजिस्टर आपके कॉमन पोर्टल पे, जीएसटी पोर्टल पे मेंटेन होते हैं। सबसे पहले इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर की जितनी भी प्रोविजन है हम यहाँ खत्म कर देंगे, इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर की सारी प्रोविजंस यहाँ खत्म कर देंगे और लायबिलिटी रजिस्टर की सारी प्रोविजंस हम यहाँ खत्म कर देंगे। So are you ready? Yes. तो इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर के मैंने दो पार्ट किए। पहले ओके, आप इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर में जीएसटीएन पोर्टल पे पैसा कैसे डालोगे और जो कैश लेजर में आपने पैसा डाला है वो कैसे यूज करोगे। ओके, वेरी सिंपल। ओके, आपको जब भी जीएसटी पेमेंट करने हैं थ्रू चालान तो वो डायरेक्ट टैक्स के अगेंस्ट में नहीं होते। आपका पैसा जो कॉमन पोर्टल पे एक लेजर मेंटेन करता है गवर्नमेंट, उसमें जमा होता है, उसको कहा जाता है इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर, जिसमें आप जो पैसा डाल सकते हो वो इंटरनेट बैंकिंग या आप ओके डेबिट क्रेडिट कार्ड या एनईएफटी या आरटीजीएस, ये चारों में से कोई भी मोड में आप डाल सकते हो, जिसमें पेमेंट जो होगा आपका एक चालान होता है, चालान पीएमटी जीरो सिक्स चालान होता है, जिसके बारे में हम आगे पढ़ेंगे, और इसके थ्रू आप जो है पैसा डाल सकते हो। ओके, पीएमटी जीरो सिक्स चालान, और ये जो चार मोड में, वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, ये चार मोड में जब आप पैसा डालोगे तो उसके लिए कोई मॉनेटरी लिमिट नहीं है, आप कितना भी डाल सकते हो, एक रुपए से लेके तो करोड़ों रुपए आप ओके ये मोड के थ्रू डाल सकते हो। सर इसका क्या रिलेवेंस है बताता हूँ थोड़ा आगे। हाँ, आपने जो कैश लेजर में पैसा जमा किया है वो किसके लिए यूज कर सकते हो? तो देखो नॉर्मली क्या होता है, आपकी जो टोटल टैक्स लायबिलिटी आएगी माइनस क्रेडिट, जो क्रेडिट होगा, आपने आपको टेबल याद होगा तो total output tax less ITC, तो नेट जो बचेगा वो आपको कैश लेजर के थ्रू पे करना पड़ेगा, तो आप उसको यूज करोगे ये कैश लेजर को। तो ये कैश लेजर किस कौन से कौन से पेमेंट के लिए यूज होगा? जो आपको नेट टैक्स देना है आफ्टर क्रेडिट टैक्स के लिए, इंटरेस्ट पेमेंट की लायबिलिटी होगी तो उसके लिए। तो बेटा यहां पे टैक्स, इंटरेस्ट लायबिलिटी, पेनल्टी होगी या कोई फीस होगी या कोई एनी अदर पेमेंट, मतलब इन सिंपल वर्ड आपका कैश लेजर सारे पेमेंट्स के लिए यूज कर लिया जाता है। ओके, अब आप जो पेमेंट करते हो चालान के थ्रू करते हो, पीएमटी जीरो सिक्स चालान। ओके, और चालान जो है ऑनलाइन जनरेट होती है और ऑनलाइन आप पेमेंट करते हो। लेकिन एक कंसेप्ट मैं यहाँ एक्सप्लेन करना चाहूंगा और वो है ओटीसी, ओवर द काउंटर.
ओके, ये ओटीसी ओवर द काउंटर क्या कंसेप्ट है, मतलब कभी-कभी क्या आपका कोई बैंक अकाउंट नहीं होगा, ओके, और आप बैंक में जाके, ओके, बैंक में जाके चालान लेते हो और वो चालान वहां बैंक के, अ, क्लार्क को देते हो या वहां कोई ऑफिसर को देते हो कि भाई मुझे जीएसटी पेमेंट करना है। तो अगर आप ऑनलाइन नहीं दे रहे हो, बैंक में जाके आप जो है चालान दे रहे हो, तो वो सिर्फ अलाउड है, एमसीक्यू क्वेश्चन के लिए इंपॉर्टेंट, वो सिर्फ अलाउड है दस हजार तक, दस हजार पर चालान पर टैक्स पीरियड ही अलाउड होगा, उससे ज्यादा नहीं। अब आपको इंपॉर्टेंट समझेगा, यानी ये चार मोड से पे करना है तो अनलिमिटेड, कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, एक रुपए से लेकर करोड़ रुपए तक। लेकिन आप अगर बैंक में जाके ओवर द काउंटर पे कर रहे हो, ऑनलाइन पे नहीं कर रहे हो, तो दस हजार, मैक्सिमम दस हजार के ऊपर टैक्स नहीं होना चाहिए। लेकिन उसके एक्सेप्शन क्या है, एग्जाम में आ सकते हैं ऐसे छुपे हुए क्वेश्चन कि जहां हम दस हजार के ऊपर भी ओवर द काउंटर कर सकते हैं, लिखना है तो लिख देना, ओवर द काउंटर कर सकते हैं। तो तीन केस में अगर वो गवर्नमेंट डिपार्टमेंट होगा, यानी गवर्नमेंट डिपार्टमेंट खुद टैक्स देना चाहता है, यहाँ पे प्रॉपर ऑफिसर या other author, authorise proper officer tax देना चाहते हैं, तो वो सिचुएशन में यहाँ पे आप दस हजार के ऊपर भी दे सकते हो ओवर द काउंटर. या कोई आउटस्टैंडिंग ड्यू हो गए, भाई किसी का इन्वेस्टिगेशन हो गया, स्क्रूटिनी हो गई, उसमें पैसा उसके ड्यूज हो गए, तो गवर्नमेंट ये थोड़ी बोलेगी नहीं नहीं तू ऑनलाइन ही पे कर, गवर्नमेंट कहेगी ला पैसा हम, हम, हम देते हैं बैंक में। तो आउटस्टैंडिंग ड्यू या इन्वेस्टिगेशन के केस में कि गवर्नमेंट जो भी पैसा मिलेगा, ड्यूज मिलेंगे, वो बैंक में जाके खुद भरेगी, फिर वो करोड़ रुपए हो, ओके, मिलियंस ट्रिलियंस रुपीज हो, ओके, उसको कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। तो तीन रिस्ट्रिक्शन आपने याद रखना है। उसके बाद में चालान जो वैलिड रहता है, ओके, अगर आपने चालान क्रिएट किया तो ये पंद्रह दिन तक वैलिड रहेगा। ओके, अगर कोई अनरजिस्टर्ड पर्सन पेमेंट करता है, होता है कि आपका रजिस्ट्रेशन आना बाकी और आप पे कर रहे हो, अनरजिस्टर्ड पर्सन पे करता है तो उसको टेम्परेरी आइडेंटिफिकेशन नंबर मिलता है और वो टेम्परेरी नंबर पे पे कर सकता है जब तक उसका जीएसटी नहीं आता है। ओके, आपने पेमेंट करने के बाद ओके गवर्नमेंट के अकाउंट में पैसा जैसे ही जाता है, एक सीआईएन ओके चालान आइडेंटिफिकेशन नंबर जनरेट होता है जो 18 डिजिट्स का होता है। ओके, और ये जो बारकोड के टाइप जो डिजिटल नंबर होता है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये इसलिए इंपॉर्टेंट है बेटा चालान आइडेंटिफिकेशन नंबर, ओके, क्यों? क्योंकि यहाँ पे आ, जब भी आपको पेमेंट का प्रूफ देना रहा तो ये सीआईएन बड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है। On receipt of CIN collecting bank the same amount to be credited to e cash ledger. अब जैसे आपने चालान दिया पीएमटी जीरो सिक्स, सीआईएन जनरेट हुआ और सीआईएन जनरेट होने के बाद ओके वो अमाउंट गवर्नमेंट आपके इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर में जमा कर देती है, यानी आपने जो पैसा दिया इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर में क्रेडिट कर देती है। ओके, यहाँ पे अगर आपका सीआईएन नहीं जनरेट हुआ तो आप कंप्लेंट फाइल कर सकते हो। ओके, और जिस दिन गवर्नमेंट के अकाउंट में पैसा जाएगा उसी दिन ये माना जाएगा कि आपने पेमेंट कर दिया। जैसे आपकी ड्यू डेट है बीस तारीख, तो बीस तारीख तक गवर्नमेंट के अकाउंट में पैसा जाना चाहिए। कभी-कभी क्या होता है कि हमने पे कर दिया, हमारे अकाउंट से कट हो गया, पर बीस तारीख को गवर्नमेंट के अकाउंट में नहीं गया, वो गवर्नमेंट के अकाउंट में बाईस तारीख को गया। जब लास्ट डे को पेमेंट करते हो तो ऐसा होता है, तो गवर्नमेंट दो दिन का आपको इंटरेस्ट लगाएगी। गवर्नमेंट कहेगी वो नहीं पता तुम्हारे अकाउंट से कब डिडक्ट हुआ, हमारे अकाउंट में कब आया, ओके ऑनलाइन वो बाईस को रिफ्लेक्ट हुआ, तो हम दो दिन का इंटरेस्ट तुमको चार्ज करेंगे। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे।
ओके, ये सिंपल पॉइंट्स है, ये आपने लर्न कर लेना। देखो मैंने ये भी नहीं छोड़ा कि आपको अगर शॉर्ट नोट आ गई कि भाई सीपीआईएन क्या होता है, okay, common portal identification number, जब आप चालान जनरेट करते हो तो ये सीपीआईएन जनरेट होता है। फिर सीआईएन कब, जब आप पेमेंट करते हो तो सीआईएन जनरेट होता है जो 18 डिजिट का होता है, और बीआईएन मतलब बैंक रेफरेंस नंबर। तो ये जो है यहाँ पे शॉर्ट नोट है, ये भी आपने पढ़ लेना। मैंने ये चार्ट में लगभग most of the concept cover कर लिए। आप अगर कंपेयर करोगे तो आपको रेगुलर बुक से तो आपको पता चल जाएगा आपने मेरा क्लास किया, और नहीं भी किया हो तो भी पता चल जाएगा। और अगर आपको ये चार्ट के साथ साथ कुछ एडिशनल ऐड करना है जो आपको लगता है, तो आप इजीली अपने ओके यहाँ पे आ, उसकी नोट्स बना के ऐड कर सकते हो। तो ये हुआ हमारा इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर। ओके, अब utilization of minor and major head, मैं आपको ये बता दूं, ओके, माइनर और मेजर हेड का यूटिलाइजेशन अलाउड है। ओके, देखो मैंने क्या दिया है कंसेप्ट। बहुत सी बार क्या हो जाता है कि यहाँ पे माइनर और मेजर हेड जो होते हैं, बता दूं, जैसे यहाँ पे सी G S T, C G S T, S G S T और आई जी एस टी, इसमें टैक्स का पैसा, इंटरेस्ट का पैसा, पेनल्टी का पैसा, अदर फीस का पैसा। कभी कभी क्या होता है, आपने टैक्स एक लाख रुपए इसमें ज्यादा डाल दिया इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर से। अब जब आपका पूरा महीना होने के बाद पता चलता है कि सीजीएसटी कम है और आईजीएसटी ज्यादा है, पर आपने पैसा किसमें डाल के रखा हुआ है, इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर में, सीजीएसटी में। तो लॉ ये कहता है कि यहां पे आप नॉर्मली डायरेक्ट नहीं शिफ्ट कर सकते। मतलब उसका ये कहना है कि आप ये जो बैलेंस है आपका इस मंथ में आपने जो हेड में पैसा डाला है, ओके, सीजीएसटी के मेजर हेड के टैक्स, टैक्स माइनर हेड में पैसा डाला है, पर आपका इस मंथ का इंटरेस्ट रेट ज्यादा हुआ, इंट्रा कम हुआ और इसमें एक्सेस बैलेंस है, तो आप एक्सेस बैलेंस डायरेक्ट नॉर्मली नहीं, इसके लिए एक फॉर्म होता है पीएमटी 09। तो पीएमटी 09 आपको कॉमन पोर्टल पे भरना पड़ेगा और इधर का पैसा आप, आपकी आउटपुट टैक्स लाइबिलिटी क्या आ रही है, आईजीएसटी, तो आईजीएसटी के लिए यूज कर सकते हैं। आप डायरेक्ट मत यूज करो, पीएमटी 09 चालान के थ्रू आप रूट कर सकते हो। मतलब क्या, मतलब ये हुआ कि आप कोई भी माइनर हेड का पैसा किसी भी मेजर हेड माइनर हेड में शिफ्ट कर सकते हो। ओके, यानी इंटरेस्ट आपने डाल के रखा हुआ है, पेनल्टी आपने डिपॉजिट करके रखा हुआ है, पर ये सीजीएसटी में डिपॉजिट करके हुआ है और यहां से आपको आईजीएसटी या एसजीएसटी में जो आपने कैश लेजर के थ्रू पे किया है वो शिफ्ट करना है, तो आप शिफ्ट कर सकते हो। लेकिन उसके लिए चालान कौन सी चाहिए बेटा, तो उसके लिए ये होती है पीएमटी 09 चालान। ओके, ये चालान आपको यूज करना पड़ेगा और इसके थ्रू जो है आप शिफ्ट कर सकते हो। छोटा सा आइदर एमसीक्यू क्वेश्चन आ सकता है इसके ऊपर या एक दो मार्क का क्वेश्चन आ सकता है कि हम शिफ्ट कर सकते हैं या नहीं कर सकते।
उसके बाद में इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर, ख्याल रहे इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर में क्या आता है, ओके, इसकी डेबिट साइड और इसकी क्रेडिट साइड जो कॉमन पोर्टल पे होती है, जो आपने डिपॉजिट किया, ओके, डिपॉजिट किया क्या क्या, tax, interest, penalty <clears throat> via internet, RTGS, वो क्रेडिट साइड में आता है। प्लस आपका जो जीएसटी का टीडीएस टीसीएस कटता है, ओके, सामने वाली पार्टी टीडीएस टीसीएस काटती है, वो भी क्रेडिट साइड में आता है। और फिर यहां से पैसा जाता है लायबिलिटी रजिस्टर में फॉर पेमेंट ऑफ टैक्स। हाँ, वेरी इंपॉर्टेंट, आपकी टैक्स लायबिलिटी कंप्लाई होने के बाद जो एक्सेस बैलेंस अगर आपने डिपॉजिट करके रखा होगा और एक्सेस बैलेंस आ रहा है तो एक्सेस बैलेंस का आप चाहो तो रिफंड भी क्लेम कर सकते हो या नेक्स्ट टैक्स पीरियड में कैरी फॉरवर्ड भी कर सकते हो। ओके, या आप नेक्स्ट इसमें कैरी फॉरवर्ड भी कर सकते हो। ठीक है, चलिए, तो इस तरह से हमने इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर में क्या देखा, पैसा कैसे जमा होता है और ये पैसा किसके लिए यूज किया जाता है। दूसरा देखो, अपने आप को ऐसा बिल्कुल रूम में बंद कर देना और चार्ट, हाँ, इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर कैसे जमा होता है, कैसे यूज होता है, चालान के सारे पॉइंट्स, फिर कुछ शॉर्ट नोट, उसके बाद में क्या हम एक हेड में पैसा जमा किए मेजर हेड माइनर हेड और दूसरे हेड में शिफ्ट करने हैं तो क्या हम कर सकते हैं, यस, ओके। और एक अगर लेजर बनाना हो कॉमन पोर्टल पे तो कैसा, जो डिपॉजिट किया या टीडीएस टीडीएस क्रेडिट साइड और जो यूज किया डेबिट साइड, बाकी का आप रिफंड क्लेम कर सकते हो। तो चलिए, ये पूरा कंसेप्ट हुआ इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर का। ओके, उसके बाद में electronic credit ledger. Credit ledger में पैसा कहाँ से आएगा? क्रेडिट लेजर में आप डिपॉजिट नहीं करते हो, आपका सप्लायर जो जीएसटी पे करता है, सुनिएगा, ओके, आपका सप्लायर जो जीएसटी पे करता है वो आपका जीएसटी पे करता है और जीएसटीआर वन फाइल करता है तो वो आपके जीएसटीआर टू ए या टू बी में रिफ्लेक्ट होता है। ओके, अब तो यहाँ पे टू ए जो है अब बंद हो गया है, अब मतलब बंद होने जा रहा है, और टू बी जो है ओके वो मेन बन जाएगा। तो टू ए और टू बी लगभग सेम फॉर्म है, तो वो आपके यहाँ पे, अ, टू ए या टू बी में रिफ्लेक्ट होगा और वो जो रिफ्लेक्ट होगा टू ए और टू बी में वो पैसा आप यूज कर पाओगे। हाँ, लेकिन इंपॉर्टेंट बात क्या है, जब आप अपना आईटीसी यूज करोगे तो आईटीसी सिर्फ आउटपुट टैक्स के लिए यूज होगा, वेरी इंपॉर्टेंट, ओके, टैक्स के लिए ही यूज होगा। मतलब क्या, मतलब ये कि जैसे ओके आपके जो टैक्स ड्यूज है वो जीएसटी है और अदर इंटरेस्ट पेनल्टी, तो आप जो है आपका कैश लेजर जीएसटी पेमेंट के लिए भी यूज कर सकते हो, इंटरेस्ट पेनल्टी फीस और अदर अमाउंट के लिए भी यूज कर सकते हो, लेकिन credit ledger, credit ledger only GST payment के लिए यूज कर सकते हो। क्या मैं मेरा आईटीसी क्रेडिट शॉर्ट नोट आ सकती है, एमसी क्वेश्चन आ सकता है, क्या मैं मेरा आईटीसी क्रेडिट इंटरेस्ट पेनल्टी फीस या अदर अमाउंट के लिए यूज कर सकता हूं क्या? नहीं, उसके लिए कैश लेजर ही यूज होगा। ओके, क्रेडिट यूटिलाइज करते वक्त आपका पूरा ध्यान होना चाहिए क्या कि आईजीएसटी का क्रेडिट आईजीएसटी में फर्स्ट, फिर एनी प्रोपोर्शन में, आईजीएसटी कंप्लीटली यूज होने के बाद सीजीएसटी का क्रेडिट सीजीएसटी और आईजीएसटी और एसजीएसटी का क्रेडिट एसजीएसटी और आईजीएसटी में आप यूज कर सकते हो, लेकिन क्रॉस क्रेडिट बिटवीन सीजीएसटी और एसजीएसटी अलाउड नहीं है। ओके, तो ये क्रेडिट यूटिलाइजेशन में देख लिया। चलो, तो क्रेडिट की इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर की सारी बातें हो गई कि वो किसके लिए यूज होगा, कैसे होगा, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर, ध्यान से सुनिएगा, <clears throat> यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर, इसकी जो क्रेडिट साइड है, ये क्रेडिट साइड यहाँ पे जो आपने टैक्स सेल्फ असेस किया, ध्यान सुनिएगा, सेल्फ असेस मतलब ये जो आपके जीएसटी आर टू ए या टू बी में आया, ओके, और आपके eligible ITC as per section 17, as per 16 by law आप थ्री बी में क्लेम कर रहे हो। अभी सेल्फ असेस मतलब जो रिफ्लेक्ट हुआ और आप थ्री बी में ब्लॉक क्रेडिट हटा के सभी कंडीशन फुलफिल करके थ्री बी में क्लेम करते हो कि मुझे इतना आईटीसी मिलेगा, वो इतना क्रेडिट साइड में जाएगा और फिर वो आपकी जो लायबिलिटी होगी okay for payment of output tax उसके लिए यूज किया जाएगा। एक कंसेप्ट देखते हैं रिफंड। ओके, अब समझ लो मेरा कैश लेजर में, ध्यान सुनिएगा, मेरा कैश लेजर में या क्रेडिट लेजर में एक्सेस बैलेंस है। कैश लेजर में मैंने पैसा ऑलरेडी बहुत डिपॉजिट करके रखा हुआ है और मेरे टैक्स ड्यूज क्लियर हो गया है, ओके, और बैलेंस एक्सेस पड़ा है, या मेरे क्रेडिट लेजर में मेरे पास बहुत सारे एक्सेस क्रेडिट है, तो दो चीजें, एक तो वो कैरी फॉरवर्ड करो या फिर उसका रिफंड क्लेम करो। तो रिफंड में वो क्या कहते हैं, अगर आपका एक्सेस बैलेंस होगा, जब भी मैं एक्सेस बैलेंस कहूं मतलब सारे ड्यूज क्लियर हो गए टैक्स के और आपके पास एक्सेस बैलेंस होगा, इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर का एक्सेस बैलेंस आप कभी भी क्लेम कर सकते हो। जस्ट आपको एक एप्लीकेशन फाइल करना है और आप क्लेम कर सकते हो उसका रिफंड। उसका रिफंड कभी भी मांग सकते हो कि भाई मैंने कैश डाला हुआ है, सब टैक्स क्लियर हो गया, ड्यूज क्लियर हो गया, मुझे वापस करो। लेकिन आपके इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर के बैलेंस हो गए, इन सिंपल वर्ड आपके आईटीसी के एक्सेस क्रेडिट हो गए, आपने परचेसेस ज्यादा कर ली, एक्सेस क्रेडिट हो गए, तो आईटीसी के एक्सेस क्रेडिट का रिफंड नहीं मिलता है। आई रिपीट, एक्सेस क्रेडिट का रिफंड नहीं मिलता है, बस ये दो ही केस में मिलता है। और कौन से दो केस में मिलता है? जीरो रेट सप्लाई मतलब एक्सपोर्ट सप्लाई, एसईजेड सप्लाई, और inverted tax structure. Inverted tax structure मतलब क्या बेटा? Output tax rate is lower than input tax rate, मतलब आपका आउटपुट टैक्स रेट 10% है, सॉरी 12% है, इनपुट 28 है, तो ऐसे केस में उसको इन्वर्टेड कहते हैं। तो ये दो ही केस में आपको इसका रिफंड मिलता है, बाकी आपको इसका रिफंड नहीं मिलता है। चलिए, तो आई होप ये, अ, इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर से ये पॉइंट भी आपका क्लियर हो गया। अब रूल 86A जो आपके आईटीसी के यूज को रिस्ट्रिक्शन लगाता है, इस पर भी सवाल पूछा जा सकता है। ओके, If commissioner having reason to believe that ITC available in electronic credit ledger has been fraudulently availed, okay, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपने फ्रॉड करके आईटीसी लिया है या ineligible, he may restrict the utilization of ITC till the situation get clear, uh, corrected. मतलब क्या? मतलब उसको डाउट है कि सेक्शन 16 में गुड्स और सर्विस रिसीव नहीं हुआ तो भी आईटीसी ले लिया, आपके सप्लायर ने पेमेंट नहीं किया तो भी आईटीसी ले लिया, आपने फेक इनवॉइस पे आईटीसी ले लिया, आईटीसी 17 में ब्लॉक क्रेडिट था आईटीसी ले लिया, ओके, उसके बाद में एग्जम्प्टेड था आईटीसी ले लिया। हमारे ऑफिसर को किसी भी रीजन से ऐसा लगा कि आपने आईटीसी फ्रॉडुलेंटली लिया है या फेक इनवॉइस पे लिया है या वो अभी इनएलिजिबल नहीं है, तो वो आपने जो क्रेडिट क्लेम कर लिया उसको वो रोक सकता है, उसका यूज रोक सकता है, उसको फ्रीज कर सकता है, ओके, रिस्ट्रिक्ट कर सकता है उसका यूटिलाइजेशन टिल जब तक आप सिचुएशन क्लियर नहीं कर सकते। तो इसकी चार सिचुएशन है, ओके, यहाँ पे, ओके, तो ऐसे केस में ये चारों सिचुएशन में माना जाएगा, ये चार सिचुएशन में माना जाएगा कि उसने फ्रॉडुलेंटली लिया है या इनएलिजिबल है। पहला, टैक्स इनवॉइस, डेबिट नोट या other eligible document, other eligible document issued by non existence supplier यानी रजिस्टर्ड पर्सन और registered person not doing any business, यानी फेक इनवॉइस, यानी जो सप्लायर आपको इनवॉइस दे रहा है अब वो एग्जिस्टेंस में नहीं है, पूरा फेक बनाया गया, या वो जहां से बिजनेस कर रहा है वो प्लेस ऑफ बिजनेस ही नहीं है, तो वो फ्रॉडुलेंट माना जाएगा, इनएलिजिबल माना जाएगा। या फिर आपने आईटीसी लिए विदाउट रिसिप्ट ऑफ गुड्स और सर्विस, सेक्शन 16 की एक कंडीशन है, और सेक्शन 16 की एक कंडीशन वो क्या कहती है, वो कहती है कि आपने आईटीसी तभी लेना चाहिए, कौन, आपने आईटीसी तभी लेना चाहिए जब गुड्स और सर्विस रिसीव हो जाएगा। अगर गुड्स और सर्विस नहीं रिसीव हुए और आपने आईटीसी लिए तो इनएलिजिबल आईटीसी माना जाएगा। उसके बाद में ITC avail in respect of tax which has not been paid by supplier, आप एक कंडीशन है सेक्शन 16 की, आपके सप्लायर ने पेमेंट नहीं किया होगा तो आपको आईटीसी नहीं मिलता है, ओके, और आपने ले लिया तो वो भी इनएलिजिबल माना जाएगा। RP taking ITC is non existence और not doing business from registered person, मतलब जो आईटीसी ले रहा है रिसिपिएंट, देखो पहली कंडीशन में सप्लायर फेक है, तो थर्ड कंडीशन में जो रिसिपिएंट क्रेडिट क्लेम कर रहा है वो फेक है या वो बिजनेस नहीं कर रहा, या फिर आपके पोजीशन में टैक्स इनवॉइस या डेबिट नोट नहीं है, तो ये सिचुएशन में ओके आपका आईटीसी रिस्ट्रिक्ट किया जाएगा। लेकिन ये रिस्ट्रिक्शन ओके मैक्सिमम 1 ईयर तक रहेगा, यानी ये 1 ईयर के अंदर अंदर ऑफिसर को भी प्रूव करना पड़ेगा कि ये फेक, फेक प्लेस है, फेक इनवॉइस है, ओके, आइदर सप्लायर या रिसिपिएंट या गुड्स और सर्विसेज रिसीव नहीं हुए हैं, तो उसको भी प्रूव करना पड़ेगा। ओके, एक साल तक ये रिस्ट्रिक्शन रह सकता है। ये रूल 86 ए है।
उसके बाद में मैं आ जाता हूँ आईटीसी पे एक दूसरा बड़ा इंपॉर्टेंट रिस्ट्रिक्शंस, और वो 86 बी। मैं पहले ही कह दूं कि इसके जो एक्सेप्शंस वगैरह है जिसको पढ़ना है, ओके, आपके बुक में दिए वो पढ़ लेना, एज वेल एज इसके प्रॉब्लम मैंने सॉल्व करके दिए रूल 86 बी के, वो आपने देख लेना। ओके, ये क्या कहता है रूल 86 बी कहता है, बड़ा इंपॉर्टेंट है, RP shall not use the amount available in electronic credit ledger to discharge his liability toward output tax in excess of 99% of such tax liability. Okay, in case where value of taxable supply other than exempt supply or zero rated supply a month exceeds the 50 lakhs. Okay, मतलब क्या? मतलब वो कैसे, ऐसा रजिस्टर्ड पर्सन जिसका एग्रीगेट टर्नओवर, एग्रीगेट वैल्यू, ओके, ऐसा रजिस्टर्ड पर्सन जिसकी टैक्सेबल वैल्यू 50 लाख, ओके वर्डिंग देखो, 50 लाख से ज्यादा है, एक्सीड्स 50 लैक्स, ठीक है, एक्सीड्स 50 लैक्स, उसको ये रिस्ट्रिक्शन लागू होगा। रिस्ट्रिक्शन क्या है? ओके, बहुत सी बार आपके पास आईटीसी गुड्स का या सर्विस का आईटीसी ज्यादा होता है, गवर्नमेंट यहाँ पे थोड़ा ओके चिंदी चोरी कर रही है। आपके पास 50 लाख का आईटीसी है और आपका जो आउटवर्ड सप्लाई है, आउटवर्ड सप्लाई ओके यहाँ 30 लाख ही आ रहा है। तो ऐसे लोगों का जिसकी, ये सबको लागू नहीं होगा, पहली कंडीशन, जिसकी टैक्सेबल वैल्यू 50 लाख के ऊपर होगी उस टैक्स पीरियड की, उस टैक्स पीरियड की 50 लाख के ऊपर होगी, ओके, उनको ये रिस्ट्रिक्शन लागू होगा। अब नॉर्मली एक लेमैन क्या क्या सोचता है, अरे यार मेरा आउटपुट टैक्स लायबिलिटी 30 है, आईटीसी 50 है, मतलब क्या मैं पूरा आईटीसी यूज कर लूंगा, यानी लेस आईटीसी, लेस आईटीसी आप पूरा यूज कर लोगे क्योंकि आपके पास इनफ, अ, बैलेंस है। ओके, तो आउटपुट टैक्स क्या हुआ, नील। आउटपुट टैक्स क्या हुआ, नील। अरे वाह वाह क्या अच्छा हुआ, मुझे कुछ भी नहीं देना है। गवर्नमेंट कहती है ना मुन्ना ना, ऐसा नहीं होगा। अगर तेरा उस टैक्सेबल पीरियड का टैक्सेबल वैल्यू जो है 50 लाख से ज्यादा होगा तो तुझे ये शर्त से जाना पड़ेगा कि तू क्रेडिट पूरा नहीं यूज कर सकता। ओके, तेरी जो आउटपुट टैक्स लायबिलिटी है, ख्याल रहे आउटपुट टैक्स लायबिलिटी है, इसका 99% ही तू यूज कर पाएगा। सॉरी सॉरी सॉरी, हाँ वर्डिंग देखो क्या है, वो कहते हैं कि 99% ऑफ सच लायबिलिटी, यानी तू 99% ऑफ सच लायबिलिटी यानी क्या इतना, तो तू यहां पे 27 लाख नहीं, nineteen nine twenty nine lakh seventy thousand, nineteen lakh, twenty nine lakh seventy thousand ही यूज कर पाएगा, यानी इसका 99% यूज कर पाएगा। तुझे net tax payable, net tax payable ओके, वन परसेंट यानी तीस हजार रुपए तुझे देना ही पड़ेगा। अरे सर मेरे पास तो एक्सेस क्रेडिट था, एक्सेस होगा लेकिन तुझे तीस हजार देना पड़ेगा। मतलब तेरा बैलेंस जो यहाँ पे कितना रहना चाहिए, तूने ट्वेंटी नाइन सेवेंटी यूज किया, मतलब बीस लाख तीस हजार का बैलेंस रहेगा। ओके, यानी तुझे एक परसेंट तो मिनिमम देना ही पड़ेगा। ओके, एक परसेंट तो मिनिमम देना ही पड़ेगा। ये रूल एटी सिक्स बी था। ओके, मैंने हो सकता है रेगुलर क्लास में आईटीसी चैप्टर में लिया हो या पेमेंट ऑफ टैक्स में लिया हो, वो मत देखना। ओके, आईटीसी चैप्टर में मिल जाएगा आपको या पेमेंट ऑफ टैक्स में मिल जाएगा आखिरी आखिरी में। ओके, तो ये आपको एक परसेंट देना ही पड़ेगा। पर ख्याल रहे ये किसको लागू है, जिसका यहाँ पे टैक्सेबल वैल्यू उस मंथ का पचास लाख के ऊपर है। अगर कम वाला, सर मेरी कम होगी, मेरी कम होगी, तो फिर तो आप पूरा यूज कर सकते हो, उसको लागू नहीं होगा। ओके, तो यहाँ और इसके कुछ एक्सेप्शन है, आप रेगुलर बुक्स में पढ़ लेना। अब मैं आपका ध्यान लाना चाहूंगा, वो कहते हैं value of taxable supply other than exempt और zero rate supply, okay, in a month exceed पचास लाख। मतलब क्या, मेरा यहाँ पे वैल्यू हुई, वैल्यू हुई न, ओके, यहाँ पे सेवेंटी लैक्स, ओके सेवेंटी लैक्स। तो वो क्या कहते हैं, अगर टोटल वैल्यू तुम्हारी सेवेंटी लैक्स है, इसमें से अगर आपका कोई एग्जाम्प्ट होगा तो उसको लेस कर दो। तो अगर आपका एग्जाम्प्ट होगा यहाँ पे दस लाख, तो चलो ये दस लाख रिमूव कर दो। उसके बाद में जीरो रेट सप्लाई होगा आपका पांच लाख, ओके ये रिमूव कर दो। इसके बाद कितना बचा, इसके बाद तुम्हारा बचा यहाँ पे फिफ्टी फाइव लैक्स। तो फिफ्टी फाइव लैक्स एक्सीड पचास लाख, ये आपकी टैक्सेबल वैल्यू हुई, तो आपको ये शर्त लागू हो जाएगी, आपको एक परसेंट तो कम से कम ई कैश लेजर से देना पड़ेगा। दूसरा ले लो, आपका पचपन लाख है, ओके टोटल पचपन लाख है, उसमें से दस लाख एग्जम्प्ट है और, और पांच लाख जीरो रेटेड है। इवन दो टोटल पचास लाख के ऊपर जा रहा है, पर ये कम करने के बाद आपका कितना बचा, तो आपका यहाँ पे बचा चालीस लाख। तो ये चालीस लाख यानी पचास लाख से नीचे है, तो आपको ये वन परसेंट का शर्त लागू नहीं होगा, आप पूरा आईटीसी ले सकते हो। प्लस इसके कुछ एक्सेप्शंस है, वो आपने देख लेना है। चलो यहाँ पे हमने ये पॉइंट देख लिया, समझ में आया आपके? चलो नेक्स्ट हम आप यहाँ पे आएंगे electronic liability register. Okay, electronic liability register, discharge of tax liability. Okay, अब देखो क्या होता है कि आपका लायबिलिटी रजिस्टर जितना भी आपका आउटपुट टैक्स होगा वो आउटपुट टैक्स में से, ध्यान सुनना, वो आउटपुट टैक्स में से पहले क्रेडिट लेजर यूज करेगा और क्रेडिट लेजर होने के बाद कैश लेजर यूज करेगा। तो all liability shall be recorded and maintain in electronic liability register. ये आपका डिस्चार्ज कैसे होगा, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट, कैसे आप टैक्स लायबिलिटी डिस्चार्ज करोगे। तो ये पोर्टल क्या काम करता है, सेल्फ असेस टैक्स और other dues related to return of previous tax period. जब भी आपके आपने कैश लेजर में पैसा जमा किया या आपने क्रेडिट लेजर में पैसा आया, तो ये कॉमन पोर्टल आपकी पहले जो पुराने टैक्स पीरियड की लायबिलिटी है वो एडजस्ट करता है, करंट नहीं, पहले पुराना एडजस्ट कर लेता है। पुराना टैक्स पीरियड की लायबिलिटी एडजस्ट करने के बाद फिर जो आपने सेल्फ असेस टैक्स किया है, सेल्फ मतलब खुद असेस किया था पुराना जो ड्यू बाकी था, और अभी जो है वो करंट टैक्स पीरियड का एडजस्ट कर लेता है, पर ये दोनों भी आपने असेस करके बताया हुआ है। और उसके बाद थर्ड स्टेप में अगर कोई अदर पेमेंट या डिमांड होगी जो आपने असेस करके नहीं बताई, ऑफिसर ने डिमांड की है, पहले आपका सेल्फ असेस टैक्स पुराना एडजस्ट करेगा, फिर आपका करंट टैक्स पीरियड का एडजस्ट करेगा, और फिर कोई ऑफिसर की डिमांड ऑर्डर होगी तो फिर वो एडजस्ट करेगा। तो इलेक्ट्रॉनिक लायबिलिटी रजिस्टर में आपका कैश लेजर और क्रेडिट लेजर से पैसा लिया जाएगा और आपके टैक्स पेमेंट के लिए यूज किया जाएगा। ओके, उसके बाद में very important point, certain liability only to be discharge through cash ledger. मतलब क्या, कुछ लायबिलिटी के लिए जब इलेक्ट्रॉनिक लायबिलिटी रजिस्टर में पेमेंट होता है तो उसके लिए क्रेडिट लेजर यूज नहीं किया जाता है, ओनली कैश लेजर ही यूज किया जाता है। कौन कौन से, तो टीडीएस टीसीएस के पेमेंट हो गए या रिवर्स चार्ज बेसिस वाले पेमेंट हो गए, क्योंकि मैंने बहुत बार पढ़ा है कि जब आप रिवर्स चार्ज की लायबिलिटी पे करते हो तो आप क्रेडिट लेजर यूज नहीं कर सकते हो। कंपोजिशन टैक्स होगा तो आप उसको लिए क्रेडिट लेजर यूज नहीं कर सकते हो। और very very important, interest penalty fees होगा तो आप क्रेडिट लेजर यूज नहीं कर सकते हो। हम पहले ही देख चुके हैं कि आप क्रेडिट लेजर यूज नहीं कर सकते हो, इसके लिए कैश लेजर ही यूज होगा। और रिडक्शन इन पेनल्टी, मतलब आपका टैक्स अगर कम हुआ तो आपकी पेनल्टी भी और की कम हो जाएगी अगर कोई डिसीजन, कोर्ट का डिसीजन वगैरह होगा तो। चलिए, तो इसमें हमने सारा डिस्कशन देख लिया पेमेंट ऑफ टैक्स पे। एक ही पेज में मैंने पूरा चैप्टर सारे प्रोविजंस कवर कर लिए है। यहाँ पे मैं बस इतना ही कहूँगा कि ये और क्वेश्चन है, that's all, chapter is over. ITC हमने तीन चार पेजेस में खत्म कर दिया। ये देखो, मैं आपको इतना कंसाइज करके दे रहा हूँ कि यहाँ पे आप मुझे याद करोगे कि यस, डे बिफोर एग्जामिनेशन फटाफट आपने चार्ट देख लिए, कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देख लिए, ओके, कुछ इंपॉर्टेंट आरटीपी के क्वेश्चंस देख लिए, that's all, it's over. Okay, तो समझा क्या आपको, समझ में आया क्या? चलिए बेटा, तो ये जो टेबल है, अब टेबल में most most important section 50 50 subsection 3 read with rule 88 B। तो रीड विथ रूल 88 बी हमें ये डिटेल में डिस्कस करना है। तो इसके बाद का वीडियो मैंने अमेंडमेंट का वीडियो लगाया हुआ है, तो ये वीडियो आप जरूर देखिएगा। इस बार एग्जाम में आने के पूरे पूरे चांसेस है, आपको इसकी डिटेल्स जो है अमेंडमेंट नोट्स में मिल जाएगी। ठीक है, तो अमेंडमेंट नोट्स में आपको इसकी डिटेल्स मिल जाएगी। तो चलिए सेक्शन 53 हम यहाँ पे डिटेल में पढ़ते हैं।
और एक बात बता दूं, अमेंडमेंट नोट्स में अगर यहाँ पे इंटरेस्ट रेट जो है 24% से कैलकुलेशन किया होगा तो आपने उतना करेक्शन कर लेना है। तो चलिए इसका वीडियो देखते हैं। ये इंपॉर्टेंट प्रोविजन रहेगी, interest on delay payment of tax. देखो भाई, आपने टैक्स कब देना चाहिए? अगर आप मंथली स्कीम में होगे, मंथली स्कीम में होगे और क्यूआरएमपी स्कीम में होगे, अगर आप मंथली स्कीम में होगे तो अगले महीने के 20 तारीख तक जब आपका जीएसटीआर थ्री बी देना है, और क्यूआरएमपी स्कीम में होगे तो आपको टैक्स मंथली देना है और अगले महीने के 25 तारीख तक, ओके, यानी रिटर्न क्वार्टरली जाएगा पर पेमेंट मंथली जाएगा। अगर पहले दो, first month, okay, second month, तो अगले महीने की 25 तारीख, और थर्ड मंथ, तो थर्ड मंथ में जब आप जीएसटीआर थ्री बी दे रहे हो, जीएसटीआर थ्री बी दे रहे हो, फिर वो हो सकता है 22 तारीख, हो सकता है 24 तारीख, ओके, तो जो आपकी जीएसटीआर थ्री बी की डेट होगी वो डेट, तो यहाँ पे 20 तारीख अगले महीने की और यहाँ पे 25 25 या फिर थर्ड मंथ की लायबिलिटी जब आप जीएसटीआर थ्री बी दे रहे हो तब आएगा, तो वो आपकी ड्यू डेट रहेगी। तो अगर आपने ड्यू डेट में पेमेंट नहीं किया, क्योंकि आपकी कैश लेजर की लायबिलिटी आ रही थी और आपने पेमेंट नहीं किया, तो 18% पर एनम से आपको इंटरेस्ट लगाया जाएगा। इसके प्रॉब्लम सॉल्व करके जरूर जाना, ओके। और 18% पर एनम कब से? तो next day will be started from the date following the due date of payment. जो भी आपकी ड्यू डेट होगी उसके नेक्स्ट डे से इंटरेस्ट होगा, till the actual payment of tax आपको इंटरेस्ट लगाया जाएगा। नेक्स्ट वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, वो क्या? Okay, provided that interest on tax payable shall be levied on that portion of tax that will be debited to electronic cash ledger. मतलब, मतलब ये हुआ कि आपकी ग्रॉस लायबिलिटी है, आपकी ग्रॉस लायबिलिटी है, ध्यान से सुनना, और आपकी ग्रॉस लायबिलिटी है 50 लाख रुपए, 50 लाख रुपए, जिसमें से आईटीसी जो है आपका वो है 30 लाख रुपए, यानी आपकी जो ओके इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर से देना आएगा, सॉरी इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर से, तो जो इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर से देना आएगा वो कितना आएगा भाई? वो आएगा 20 लाख रुपए। तो जो आपको इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर को डेबिट करना है उस पर इंटरेस्ट आएगा, यानी आपके ग्रॉस लायबिलिटी पे नहीं आएगा। ये 20 लाख रुपए ओके पे इंटरेस्ट आएगा इंटू 18% इंटू जो भी नंबर ऑफ डेज होगा। समझ लो आप 20 दिन लेट हो गए तो 20 डिवाइडेड बाय 365 अगर, तो इस तरह से आपका इंटरेस्ट निकाला जाएगा। लेकिन इसका एक और मीनिंग देखो, और क्या मीनिंग देखो, देखो भाई, आपकी दो लायबिलिटी थी, एक लायबिलिटी जो थी वो आपकी आउटपुट टैक्स की लायबिलिटी थी, ओके, आउटपुट टैक्स की लायबिलिटी थी, लायबिलिटी थी, और एक दूसरा आरसीएम की आपकी लायबिलिटी थी, भाई आरसीएम में रिवर्स चार्ज, पर वो इनवर्ट सप्लाई की लायबिलिटी थी। अब आपकी आउटपुट टैक्स लायबिलिटी जो है वो है 50 लाख, ओके, और आपका आरसीएम है 5 लाख रुपए, ओके, आपका आरसीएम है 5 लाख रुपए, तो ऐसे सिचुएशन में ध्यान से सुनिएगा, 5 लाख रुपए, तो ये तो आपको मालूम है आपका जो आईटीसी है वो आप आईटीसी यूज करना है तो आप आरसीएम पेमेंट के लिए यूज नहीं कर सकते। आपके पास 30 लाख का आईटीसी है तो 30 लाख का आईटीसी आप सिर्फ आउटपुट टैक्स में यूज कर सकते हैं। मतलब क्या? मतलब आपको 20 लाख रुपए इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर को डेबिट करना है, ई कैश लेजर को ओके आपको डेबिट करना है 20 लाख प्लस 5 लाख आरसीएम के डेबिट करने हैं। ओके ये 5 लाख आरसीएम के डेबिट करने हैं। तो इन शॉर्ट आपकी जो लायबिलिटी आएगी, हाँ ये आईटीसी में आपका आरसीएम का भी आईटीसी कवर हो गया, ठीक है। इन सिंपल वर्ड आपको इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर से कितना पे करना है, तो आपको 25 लाख पे करना है, तो ये 25 लाख पे इंटरेस्ट निकाला जाएगा। इसलिए एग्जाम में लिखते वक्त नेट लायबिलिटी वर्ड मत यूज करना, क्योंकि नेट लायबिलिटी मतलब फिर हुआ वो, वो तो ये हुआ 20 लाख ही हुआ आपकी नेट लायबिलिटी नहीं। एग्जाम में वर्ड यूज करना कि जो इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर को डेबिट किया जाएगा, मतलब आपकी output net tax liability plus RCM, ये दोनों का मिला के ओके जो इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर को डेबिट होगा उस पर इंटरेस्ट निकाला जाएगा अगर वो आपने ड्यू डेट को पे नहीं किया। डन डना डन डन। इस तरह से हमारा सेक्शन 50 भी खत्म होता है। मजा आ गया आपको? यस और नो? बोलिए जोर से, यस और नो। तो चलो आज का REVISION यहीं खत्म करते हैं। नेक्स्ट सेशन कल होगा, पर कैसा बेटा साथ साथ में मैं चार्ट बना रहा हूँ और चार्ट बनाने के लिए मैं घंटों बैठ रहा हूँ, ठीक है। आ, तो ऐसे केस में हो सकता है कि एक आध दिन कम ज़्यादा हो, पर आप अपनी पढ़ाई चालू रखिएगा, सेल्फ स्टडी चालू रखिएगा। ये तो REVISION मेरे तरफ से आपको एक्स्ट्रा या सपोर्ट है। डन। तो चलिए दोस्तों, मजा आया, आज का सेशन यहीं रोकते हैं, नेक्स्ट सेशन में कंटिन्यू करेंगे। All the best. तो बेटा ये सेक्शन 51 ये जो है मैंने नीचे टेबल में आपको दिया है, जो अभी मैं एक्सप्लेन करने वाला हूँ ये नीचे टेबल में आपको दिया है सेक्शन 51। ओके, यहाँ पे तो ये सेक्शन 51 हम पढ़ेंगे। और ये जो टेबल में सेकंड वाला पार्ट है ये आपको नहीं पढ़ना है इंटर लेवल पे, ये आपने स्क्रैच कर दिया तो भी चलेगा सेकंड वाला पार्ट। और यस ओके थर्ड वाला पार्ट डिटेल में हमको पढ़ना है। तो चलिए ओके यहाँ पे देखते हैं सेक्शन 51 जो मैंने आपके चार्ट में टेबल में दिया हुआ है।
अब हो सकता है बेटा आपके नोट्स में, ध्यान से सुनिएगा, आपके नोट्स में या मैंने क्लास जो लिया होगा तो हो सकता है यहाँ पे मैंने कैलकुलेशन 24% पर एनम से किए हो, लेकिन आपको अकॉर्डिंगली अब करेक्शन कर लेना है। ओके, यहाँ इंटरेस्ट जो है 24% पर एनम से नहीं लगेगा, आपको करेक्शन करना है और वो इंटरेस्ट 18% पर एनम से लगेगा। आई रिपीट, इंटरेस्ट आपको 18% पर एनम से लगेगा सेक्शन 50 सबसेक्शन 3 का। और ये जो इंटरेस्ट है, ओके, आपको 18% से किस तरह से कैलकुलेट करना है मैं आपको आगे बताऊंगा। डन, यहां तक क्लियर? यहां तक क्लियर? चलो चलिए बेटा, अब नीचे टेबल पे आ जाओ, आप नीचे टेबल पे आ जाओ। आपको सेक्शन 50 रीड विथ रूल 88B, रूल में थोड़ा और चीज क्लैरिफाई किया है। और देखो क्या, अब देखो इंटरेस्ट जो है यहां पे सुनो, इंटरेस्ट जो है यहां पे तीन तरीके से लगाए गए हैं। 88B सबसेक्शन 1 रीड विथ मतलब सेक्शन 50 में मैं एक्सप्लेन कर चुका हूं, साथ साथ में रूल 88B भी दिया है। If tax has been belatedly paid through credit balance on account of delay filing of return, on account of delay filing of return before commencement of proceeding under section 73 और 74, सिंपल वर्ड में ये 73 74 बाद में देखेंगे, ओके, ये अभी अभी कोई रिलेवेंट नहीं है, पहले समझ लो। अगर आपका, सुनो, आपका बीलेटेड पेमेंट है और आपका टैक्स मतलब आउटपुट टैक्स, और ये आउटपुट टैक्स का बिलेटेड पेमेंट है, तो सेक्शन 50 सबसेक्शन 1 में क्या रेट, क्या रेट ऑफ इंटरेस्ट है बेटा? 18% पर एनम। कब से आपको इंटरेस्ट लगेगा? Interest to be paid for a period of delay in filing said return beyond the due date up to date of filing GSTR 3B, यानी next day after due date till the date of filing your GSTR 3B and till the date of payment. Okay, यानी आपका इंटरेस्ट जो लगेगा वो आपका नेक्स्ट डे से कैलकुलेट होगा। और कितना अमाउंट पे टैक्सेबल होगा? तो जो आप इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर से पे करोगे, इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर से पे करोगे मतलब net tax payable after ITC plus tax under RCM, tax under RCM. Okay, तो उतने अमाउंट पे आप यहां पे पे करोगे, ठीक है, डन। चलो अब नहीं, ये तो समझ, ये तो सिंपल था सेक्शन 50 सबसेक्शन 1 का इंटरेस्ट। ओके, आप जो है यहां पे नेक्स्ट डे से पे करोगे और नेक्स्ट डे से जो पे करोगे आप आपकी net GST liability plus RCM जो पेमेंट आप इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर के थ्रू करोगे। यहां तक समझ में आया? चलिए।
Next 88B2, in all other cases where interest is payable on delay payment of tax under section 51, uh, read with, okay, यहाँ पे read with section 77 and section 78, sorry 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 section 70 यहाँ लिख दो, section 73 and section 74, the amount of tax which remains unpaid, okay, यहाँ पे देख लेना, the amount of tax which remains unpaid यानी आपके ग्रॉस अमाउंट पे, आपके ग्रॉस अमाउंट पे इंटरेस्ट लगेगा, ग्रॉस अमाउंट पे इंटरेस्ट लगेगा, ओके, और वो 18% पर एनम से लगेगा और next day after due date. पर अगर आप सीए इंटर में हो, ध्यान से सुनिएगा, अगर आप सीए इंटर में हो तो आपको ये 73 74 पढ़ने की जरूरत नहीं है, मतलब 88B2 ये आप क्रॉस कर सकते हो। इवन ओके, 88B2 आप क्रॉस कर दो क्योंकि सेक्शन 73 74 आपके सिलेबस में नहीं है। अगर केस 73 74 का लगा होगा तो आपको इंटरेस्ट ग्रॉस अमाउंट पे लगेगा, तो ये आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है। लेकिन अब देखिएगा नेक्स्ट आओ, ये जो टेबल का थर्ड पार्ट है ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। और यहां पे ओके, यहां पे देखो, if interest is payable on ITC wrongly availed and utilized, ये आपको बहुत अच्छे से करके जाना है। If interest is payable on ITC wrongly availed and utilized, तो देखो period from the date of which utilization of such wrongly availed credit, okay, देखो wording sir, period from the date of utilization of such wrongly availed ITC till the date of reversal of such credit और payment of tax in respect of such amount, okay, आपको इंटरेस्ट देना है। और अगर आपने रॉन्ग, जितना रॉन्गली अवेल्ड एंड यूटिलाइज किया उस पे आपको 18% पर एनम से देना है। हो सकता है आपके बुक पे मैंने पढ़ाया और 24% पर एनम, पर 24 नहीं, क्या रेट से देना है आपको 18%। यहां पे आप करेक्शन कर लो और ये 18% पर एनम से आपको कैलकुलेट करना है। ओके, नोटिफाइड रेट, ये आपको करेक्शन यहां पे करना है। चलिए, तो ये 18% पर एनम से आपको कैलकुलेट करना है। यहां तक क्लियर? नेक्स्ट, नेक्स्ट, अब, अब आ जाओ आप नेक्स्ट डिस्कशन पे।
ये जो एक्सप्लेनेशन है, ओके, ये एक्सप्लेनेशन देखिएगा, ठीक है। अब ये क्या कहता है देखो, ITC wrongly availed shall be constitute to have been utilized when balance in e-credit ledger fall below the amount of ITC wrongly availed, underline, fall below the amount of ITC wrongly availed, and the extent of such utilization of ITC shall be the amount by which balance in e-credit ledger fall below the amount of ITC wrongly availed. Sir underline के अलावा कुछ समझ में नहीं आया तो ठीक है ना, मैं पढ़ाने वाला हूं ना आपको। Next, date of utilization of such ITC shall be taken to be as under. If balance in e-credit ledger fall below the amount of ITC wrongly availed on account of payment of tax through said return, the date of utilization of such ITC shall be earlier of date on which return is due to furnish or actual date of filing return. उस दिन date of utilization माना जाएगा। B, when balance in e-credit ledger fall below the amount of ITC wrongly availed in all other cases, बाकी अगर रिटर्न की केसेस अदर केसेस होगी, the date on which utilization of such ITC shall be the date of debit to date of debit to electronic credit ledger. All other cases मतलब वो सिचुएशन में आपका जो बैलेंस है रिफंड दे दिया, रिफंड के वजह से डेबिट कर दिया। सर ये कुछ भी समझ में नहीं आया, ओके मैं बैठा हूं, समझेगा समझेगा। ओके सर यहाँ या, यहाँ तक हमने अंडरलाइन किया उतना ही इनफ है, अंडरलाइन किया उतना ही समझ में आया तो इनफ है, ठीक है। चलो ये दोनों पॉइंट मैं आपको बहुत अच्छे से समझाता हूं। अब आ जाओ, आपके नोट्स में मैंने एक प्रॉब्लम दिया हुआ है और ये प्रॉब्लम पे आ जाओ, ठीक है, ये प्रॉब्लम पे आ जाओ। ये प्रॉब्लम आपकी सारे प्रॉब्लम सॉल्व कर देगा, ठीक है। आ गए ये प्रॉब्लम पे, स्टेप बाय स्टेप अब मेरे साथ चलना है आपको, ठीक है। ये जो प्रॉब्लम है, ये प्रॉब्लम ओके, आपके पुराने नोट्स में मैंने कुछ भी दिया होगा, इग्नोर इट, इग्नोर इट, और आपके नोट्स में ऐसा करेक्टेड प्रॉब्लम होगा तो ये आपको फॉलो करना है। एक बार मेरे साथ स्टेप बाय स्टेप देख लो, ओके। और ये जो है आपको फॉलो करना है। देखो मंथ है अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, ठीक है। Opening balance in electronic credit ledger, मेरा अप्रैल में ओपनिंग बैलेंस मेरे इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर का कुछ भी नहीं था, नील था।
ठीक है, यहां तक समझ गया। ओपनिंग बैलेंस नील था। एलिजिबल आईटीसी मतलब मुझे अप्रैल महीने के जो भी मैंने परचेस किए होंगे inputs, capital goods, input service, तो जिसको मैं एलिजिबल है मैं ले सकता हूं, ऐसे 7 लाख रुपए थे। और आईटीसी रॉन्गली अवेल मतलब ऐसे कुछ जो ब्लॉक क्रेडिट में हो गए, सुनो, ऐसे कुछ जो ब्लॉक क्रेडिट में हो गए या एग्जाम में या कोई भी रीजन की वजह से मुझे आईटीसी नहीं मिलते हैं, आई रिपीट, कोई भी रीजन की वजह से मुझे आईटीसी नहीं मिलते हैं, ऐसे मैंने गलती से 50,000 और क्लेम कर लिए, अवेल कर लिए। तो टोटल मैंने अप्रैल में जब मेरा जीएसटीआर थ्री बी फाइल किया तो मैंने सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड का आईटीसी क्लेम कर लिया। ठीक है, सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड का आईटीसी क्लेम कर लिया। अब अप्रैल महीने का मेरा आउटपुट टैक्स जो आया वो सेवन लाख रुपीस आया। सुनो, अप्रैल महीने का मेरा आउटपुट टैक्स कितना है, सेवन लाख। तो मेरे पास आईटीसी क्लेम किया हुआ है 7,50,000 और सेवन लाख मेरा जो है आउटपुट टैक्स लायबिलिटी आया। मेरी रिटर्न की ड्यू डेट थी 20 मई और मैंने एक्चुअल रिटर्न भी 20 मई को फाइल किया। रिटर्न की ड्यू डेट भी 20 मई को है और एक्चुअल रिटर्न भी मैंने 20 मई को फाइल किया। ठीक है, अब एक एक मंथ लेते चलते हैं। ठीक है, और नी-, ये टेबल के नीचे का भी प्रोविजन पढ़ लेते हैं। Determine the date from when interest is applicable in above cases. Also calculate the amount of interest if wrongly availed and utilized. ITC is reversed in September return. मतलब आईटीसी रिवर्स किया गया 20 अक्टूबर को। अगर रॉन्गली कोई आईटीसी लिया होगा तो 20 अक्टूबर को वो रिवर्स किया गया। Calculate the amount on which interest is payable under Rule 88B. Read with section 53. Read with section 53. ठीक है, चलो अब मैं एक एक मंथ लेता हूं तो आपको समझ में आएगा। आंसर में अप्रैल में मेरा आउटपुट टैक्स लायबिलिटी 7 लाख था, मेरे पास क्रेडिट कितना था 7,50,000। तो आंसर में ओके मेरा जो क्लोजिंग बैलेंस है क्रेडिट का, अब देखो यहां बदल जाएगा, तो मेरे क्रेडिट 7,50,000 थे, आउटपुट टैक्स 7 लाख था, मेरे पास क्लोजिंग बैलेंस 50,000 था। मैंने रॉन्गली कितना अवेल किया था 50, और बैलेंस भी कितना है 50। मतलब ओके ये जो रॉन्गली अवेल किया हुआ आईटीसी ये शॉर्ट नहीं हुआ। एक बार मुंह घुमा के बोलो, ये रॉन्गली अवेल किया हुआ आईटीसी उतना का उतना पड़ा हुआ है, शॉर्ट नहीं हुआ। मतलब ये माना जाएगा कि अभी तक मैंने यूज नहीं किया।
ये माना जाएगा कि अभी तक मैंने यूज नहीं किया, और अभी तक मैंने यूज नहीं किया तो ऐसे केस में ओके मुझे इंटरेस्ट तब लगेगा अगर मैं रॉन्गली अवेल्ड एंड यूटिलाइज करूं, रॉन्गली अवेल्ड एंड यूटिलाइज करूं। तो अगर यहां पे माना गया कि मैंने, क्योंकि मेरा पचास हजार जो रॉन्गली अवेल्ड है अभी तक शॉर्ट नहीं है, उतना क्लोजिंग बैलेंस है, तो ऐसे केस में मैंने अभी तक यूज नहीं किया तो क्या मुझे इंटरेस्ट लगेगा? तो मुझे अप्रैल में कोई भी इंटरेस्ट आईटीसी का नहीं लगेगा एट द रेट 18% पर एनम। यहां तक समझा होगा तो अप्रैल का ए टाइप करो, यहां तक समझा होगा तो अप्रैल का ए टाइप करो फटाफट, ठीक है, ओके डन। फिर आते हैं हम मई में, ओके फिर आते हैं हम मई में। अब ये जो है ये बैलेंस, ये देखो ये रॉन्गली अवेल्ड हुआ। बहुत सी बार तो ऐसा होता है कि मेरे अकाउंटेंट ने ले लिया और हमको तीन चार महीने बाद पता चलता है अरे यार इसका तो क्रेडिट मिलता नहीं था, तूने क्लेम कर लिया। अब ये जो है पचास हजार नेक्स्ट मंथ में ओपनिंग बैलेंस बना, ओके नेक्स्ट मंथ में ओपनिंग बैलेंस बना पचास हजार रुपए, ठीक है कोई दिक्कत नहीं। ओके यहां पे अब नेक्स्ट मंथ में जब ओपनिंग बैलेंस बना, अभी तक मैंने रिवर्स नहीं किया क्योंकि ये रिवर्स मैंने 20 अक्टूबर को किया हुआ है, तो वो मई में भी कंटिन्यू रहा। मई के एलिजिबल आईटीसी थे मेरे पांच लाख के, समझे आप, मई के एलिजिबल आईटीसी थे पांच लाख के, डन। अब मेरा मई का टोटल आईटीसी हुआ वो ओपनिंग बैलेंस और एलिजिबल पांच लाख। क्या मैंने मई में कोई रॉन्गली अवेल किया? नहीं, मई में कोई भी मैंने रॉन्गली अवेल नहीं किया हुआ है, ओके तो कोई दिक्कत नहीं। टोटल मेरा कितना हो गया पांच लाख पचास हजार। मई की आउटपुट टैक्स लायबिलिटी मेरी पांच लाख, तो मेरे पास क्लोजिंग बैलेंस पचास हजार। तो मैंने जो रॉन्गली अवेल किया आईटीसी आज भी पचास वैसे का वैसा पड़ा हुआ है, वो अभी तक शॉर्ट नहीं हुआ है, वो अभी तक शॉर्ट नहीं हुआ है, तो कोई दिक्कत नहीं, मुझे इंटरेस्ट नहीं लगेगा, क्योंकि इंटरेस्ट तभी लगेगा जब मैं उसको यूज करूंगा, इंटरेस्ट तभी लगेगा जब मैं उसको यूज करूंगा। मैंने यूज किया ही नहीं तो अभी तक मुझे इंटरेस्ट नहीं लगेगा। ओके यूटिलाइज तभी बोला जाएगा जब ये शॉर्ट हो जाएगा। तो दोस्तों मुझे बताओ, ओके मैं समझा क्या आपको? ओके मैं समझा क्या आपको? डन। चलो मैं समझा होगा तो एम टाइप कीजिएगा फटाफट। उसके बाद में नेक्स्ट, अब आ गया जून। ये पचास हजार बैलेंस जून में कैरी फॉरवर्ड हुए। अब ये जो पचास हजार का बैलेंस जून में कैरी फॉरवर्ड हुआ और उसके ऊपर जून में कैरी फॉरवर्ड हुआ और उसके ओके फिर मैंने 3 लाख का आईटीसी लिया, टोटल मेरे पास 3,50,000 का आईटीसी हो गया। अब मेरी जून की आउटपुट टैक्स लायबिलिटी 3,30,000 थी। अब 3,30,000 में मैंने आईटीसी यूज कर लिया तो मेरे पास क्लोजिंग बैलेंस 20 हो गया। मतलब क्या? मतलब जो रॉन्गली अवेल किया हुआ आईटीसी वो शॉर्ट हो गया, और वो शॉर्ट टू दैट अमाउंट, कितने अमाउंट से शॉर्ट हुआ? 30,000 से। तो जितने अमाउंट से शॉर्ट हुआ उतने अमाउंट से आपको इंटरेस्ट लगेगा। तो 30,000 से शॉर्ट हुआ तो मुझे इंटरेस्ट 30,000 पे लगेगा। तो देखो क्या अब अगर आप आंसर देखोगे तो क्या अप्रैल मई में मुझे इंटरेस्ट लगेगा क्या? नहीं, क्योंकि मैंने रॉन्गली अवेल तो किया था पर यूटिलाइज नहीं किया, और जब तक मैं यूटिलाइज नहीं करूंगा तब तक मुझे इंटरेस्ट नहीं लगेगा। पर क्या मुझे जून में लग जाएगा क्या इंटरेस्ट? यस, जून में कितने अमाउंट पे इंटरेस्ट लगेगा? 30,000 पे इंटरेस्ट लगेगा। जून में मुझे इंटरेस्ट कितने अमाउंट पे लगेगा? 30,000 पे लगेगा। चलो यहां तक मुझे समझ में आ गया, ठीक है। अब ये जो जून में 30,000 पे मुझे इंटरेस्ट लगेगा, ये कब से लगेगा, कौन सी डेट के लगेगा? तो अब सेक्शन 50 सबसेक्शन 3 में रीड विथ रूल 88B3, okay, interest जो है आपका कब से लगेगा? तो इंटरेस्ट जो है date of filing, due date of return और date of actual return which is earlier. मतलब आपकी लास्ट डेट ऑफ रिटर्न 20 तारीख है। अगर आपने 20 तारीख या उसके पहले रिटर्न एक्चुअल हो सकता है, आप 18 को भी रिटर्न दे सकते हो, 17 को भी दे सकते हो, तो दोनों डेट में से विच इज अर्लियर उस दिन से आपका इंटरेस्ट चालू होगा। तो मेरी ड्यू डेट 20 तारीख है, मैंने एक्चुअल 20 तारीख को ही दिया है, तो मेरा इंटरेस्ट यहाँ पे 20 तारीख से चालू हो जाएगा। ओके, विच इज अर्लियर, तो दोनों में विच इज अर्लियर में ओके 20 जो है ओके अर्लियर होगा, तो मेरा एक्चुअल इंटरेस्ट 20 तारीख से चालू होगा। मतलब क्या हुआ? मतलब अब सर तो 20 से होगा या 21 से? नहीं, ओके, यहां पे जो इंटरेस्ट की डेट होगी डेट ऑफ यूटिलाइजेशन, और डेट ऑफ यूटिलाइजेशन जो है वो ड्यू डेट, नेक्स्ट डे नहीं, नेक्स्ट डे नहीं, date of utilization, date of return और due, sorry due date of return या actual filing return which is earlier. तो ऐसे केस में आपको ट्वेंटी फर्स्ट से मत लेना, जिस दिन आपने यहाँ पे ओके विच इज अर्लियर आया रिटर्न का वहां से लेना, यानी आपका जो है 20 जुलाई से, नेक्स्ट डे से नहीं। देखो delay payment of output tax होगा सेक्शन 50 सबसेक्शन 1 का, तो वहां नेक्स्ट डे से लेना, और रॉन्गली अवेल और यूटिलाइजेशन का होगा तो विच एवर इज अर्लियर जो डेट आई वो, तो 20 जुलाई से आपका इंटरेस्ट चालू होगा। और ये आपने ओके रिवर्स या पे कब किया? 20 अक्टूबर को, तो 20 जुलाई से 20 अक्टूबर, तो 20 जुलाई यानी 20 को भी कंसीडर कर लेना, तो जुलाई के हो जाते हैं यहाँ पे 12 दिन, आई रिपीट लो कैलकुलेटर, जुलाई के हो जाते हैं 12 दिन, अगस्त के हो जाते हैं 31, ओके, कैलकुलेटर लो, देखते हैं यहाँ पे। ओके, तो जुलाई के हो गए 12 प्लस अगस्त के हो गए 31, सितंबर के हो गए 30 प्लस अक्टूबर के हो गए, एक मिनट, जुलाई के 12 प्लस 31 प्लस जुलाई अगस्त सितंबर के 30 प्लस अक्टूबर के 20, तो यहाँ पे 93 डेज। एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि नेक्स्ट डे से नहीं लेना है आपको, डेट ऑफ यूटिलाइजेशन से ही लेना है। तो 93 डेज का 18% पर एनम से ओके डिवाइडेड बाय 365 1376 राउंड अप करके आपका आ जाएगा। ये समझा क्या बेटा? अगर जून समझा होगा तो जे टाइप कीजिएगा। तो यहाँ पे 50,000 रुपये लगेगा या जितना शॉर्ट हो गया उतना, तो जितना शॉर्ट हो गया, कितने से शॉर्ट हो गया, 30,000 से शॉर्ट हो गया, तो जितना शॉर्ट हुआ उतने से लगेगा। यहां तक समझा क्या? चलिए अब आगे, ये 20,000 का बैलेंस आगे कैरी हुआ 20,000, एलिजिबल क्रेडिट 6 लाख रुपए है। ओके, आगे कैरी हुआ, एलिजिबल क्रेडिट 6 लाख रुपए है, टोटल 620 हो गया। इसमें से मेरी आउटपुट में मैंने 610 यूज कर लिया। आउटपुट में 610 यूज करने के बाद मेरे पास बैलेंस 10,000 रहा। तो अब मेरा और कितना शॉर्ट हो गया, अब शॉर्ट 40 मत कर लेना, ठीक है, उसमें से 30 का तो इंटरेस्ट हमने ले लिया पूरा। अब वापस जो है वो शॉर्ट हो गया 10, तो ये 10 पे इंटरेस्ट लगेगा। अब 10 पे इंटरेस्ट लगेगा कौन से मंथ का, जुलाई। इंटरेस्ट कब से लगेगा, due date of return actual. आपकी ड्यू डेट थी 20 तारीख और आपने एक्चुअल रिटर्न दिया 18 तारीख, तो whichever is earlier, okay, whichever is earlier. तो ऐसे सिचुएशन में आपका अर्लियर 18 तारीख है, तो आपको जो है यहां पे 18 अगस्त से, यानी जुलाई का इंटरेस्ट देखो तो 18 अगस्त से तो 20 अक्टूबर का 10,000 रुपए पे 18% पर एनम से इंटरेस्ट लगेगा। अगर आप नंबर ऑफ डेज देखोगे तो वो 64 डेज हो जाएंगे। ओके, 64 डेज हो जाएंगे। यहां तक समझा क्या? तो ये जुलाई, ये हुआ बेटा जुलाई, तो 64 डेज का आपको इंटरेस्ट यहां पे देना है। डन। ओके, उसके बाद में अब ये 10,000 रुपए वापस कैरी फॉरवर्ड हुए अगस्त में, टोटल 5,10,000 हुआ, 5 लाख एलिजिबल आईटीसी, और पूरा का पूरा यूज हो गया। मतलब ओके, आपने अगस्त में ये 10,000 रुपए भी यूज कर लिए, तो आपको वो 10,000 रुपए पे अगस्त से इंटरेस्ट लगेगा। यानी जब जब जितना जितना यूज करोगे, ये बड़ा इंपॉर्टेंट वर्ड है, जब जब जितना जितना यूज करोगे उतने पे इंटरेस्ट लगते जाएगा। तो ये 10,000 रुपए पे आपको okay, no doubt whichever is earlier, आपकी ड्यू डेट थी 20 तारीख और आपने रिटर्न दिया 25 को, लेट दिया, विचेवर इज अर्लियर, तो ये 20 तारीख से तो आपको इंटरेस्ट लगना चालू हो जाएगा। तो ये 20 सितंबर से लेके 20 अक्टूबर 31 डेज का इंटरेस्ट आपको लग जाएगा ऑन दैट 10,000 18% पर एनम। ये सब समझने में बहुत आसान है। अगस्त, अगस्त समझा क्या? अगस्त समझा होगा तो ए टाइप कीजिएगा।
ओके, तो ये अब आपका एक सवाल आ सकता है कि सर हो सकता है कि आगे के मंथ में हमारे आईटीसी बढ़ गए, बढ़ गए, देखो यानी आपका अब 20 आया था, ओके, हो सकता है आपके आईटीसी बढ़ गए होंगे, बढ़ गए होंगे तो फिर इंटरेस्ट नहीं आएगा क्योंकि सफिशिएंट बैलेंस है। यानी जब तक आपका यहाँ पे बैलेंस वो रॉन्गली जो 20,000 है, सुनो ये जो रॉन्गली 20,000 है, देखो पहला आपने 30,000 यूज कर लिया, उसका इंटरेस्ट तो लगेगा क्योंकि वो यूज ट्रिगर हो गया। पर बाद में अगर आपके आईटीसी बढ़ जाते हैं, समझ लो यहाँ एलिजिबल आईटीसी 6,50,000 है, तो ये 20 वैसे ही पड़े, अभी यूज नहीं किया तो इंटरेस्ट नहीं लगेगा। फिर आगे बढ़ जाते हैं तो वैसे ही पड़े, पर कभी अगर फ्यूचर में 20,000 से शॉर्ट हो गए, 20,000 से भी शॉर्ट हो गए, तो जितना आप यूज करोगे उतना इंटरेस्ट लगेगा। I hope you understood, I hope you understood. तो चलिए ये था regarding to calculation of interest. अब आपको ये वाला पॉइंट समझ में आएगा, अब आपको ये वाला पॉइंट समझ में आएगा। देखो ITC wrongly availed shall be considered to have been utilized when balance in e-credit ledger। कब बोला जाएगा कि आपने यूटिलाइज किया? When balance in e-credit ledger fall below the amount of ITC wrongly availed। जब भी आपका बैलेंस क्रेडिट लेजर का जितना रॉन्गली अवेल्ड था उससे कम जाएगा, बढ़ते जाएगा तो कोई दिक्कत नहीं, इंटरेस्ट नहीं लगेगा, पर जैसे ही उससे कम हो जाएगा, जितना आपने यूज किया उतना इंटरेस्ट लगते जाएगा। And to the extent of such utilization of ITC, मतलब आपको टोटल 50 भी नहीं लगेगा, टू द एक्सटेंट जितना जितना आप यूज करोगे, आई रिपीट, जितना जितना आप यूज करोगे टू दैट एक्सटेंट उस मंथ का आपको अप्लीकेबल ओके इंटरेस्ट लगेगा। ये समझा क्या? ये समझा होगा तो वन टाइप करो, ये समझा होगा तो वन टाइप करो। पहली बात तो ओके, अगर आपने रॉन्गली अवेल किया हुआ आईटीसी जो है उससे आपका बैलेंस शॉर्ट हुआ तो ही आपको इंटरेस्ट लगेगा। दूसरा, दूसरा जितना शॉर्ट होगा उतना ही लगेगा, ओके, उतना ही लगेगा। अच्छा नेक्स्ट, डेट ऑफ यूटिलाइजेशन कब बोलना, ओके, कब बोलना कि आपने रॉन्गली यूटिलाइज किया, तो वो कहते हैं if balance in e credit ledger fall below the amount of ITC wrongly availed on account of payment of tax through said return, the date of utilization of such ITC shall be earlier of due date or actual date of filing return which is earlier. अब समझ जाएगा आपको, अब समझ जाएगा। ये बेटा क्लास का फायदा होता है, मतलब कभी-कभी कुछ हमको सेल्फ स्टडी से इंसाइट नहीं मिलता है, लेकिन अब हर वर्ड आपको समझ में आ रहा है, क्योंकि आपका इंटरेस्ट जिस दिन यूटिलाइज किया उस दिन से, नेक्स्ट डे से नहीं, जिस दिन यूटिलाइज किया उस दिन से लगेगा। कब कहा जाएगा कि आपने यूटिलाइज कब किया है, तो वो ड्यू डेट ऑफ रिटर्न और actual date of filing return which is earlier.
ये समझा होगा। और बी, बी जो है when balance in e credit ledger fall below the amount of ITC wrongly availed in other cases, बहुत सी बार रॉन्गली रिफंड की डेबिट हो जाती है एंट्री वगैरह, तो जिस दिन डेबिट हुआ उस दिन, तो चलो ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, पहला वाला ओके जो है हमारे डिस्कशन के लिए इंपॉर्टेंट है। ओके, तो ये आपको अगर क्लॉज ए समझा होगा तो ए बड़ा इंपॉर्टेंट है, या आपने देख लिया, ए समझा होगा तो फटाफट क्लॉज ए टाइप करो, छोटा ए टाइप करो। तो इन दिस वे हमने यहाँ पे जो है ओके सेक्शन 50, 50 सबसेक्शन 3 रूल 88 बी हमने यहाँ पे देखा। ठीक है दोस्तों, चलो।